Hey guys, welcome to Devbhoomi Career Point. I hope you all are doing great. तो देखिए परीक्षावाणी महाकुंभ के भाग सात में आपका स्वागत है। देखिए हमारा परीक्षावाणी पुस्तक का अध्याय तीन चल रहा था और अध्याय तीन के अंतर्गत हमने लास्ट टॉपिक अध्ययन किया था उत्तराखंड में जो परमार वंश रहा था और साथ ही गोरखा शासन। और ये जो हमारा तीसरा चैप्टर है परीक्षावाणी पुस्तक का, ये बहुत ज़्यादा विस्तृत चैप्टर है जिसको आज हम पूरा करने की पूरी कोशिश करेंगे। आज हम इसके अंतर्गत पढ़ने वाले हैं उत्तराखंड में ब्रिटिश शासन और साथ ही हम पृथक राज्य आंदोलन को जानते हुए उत्तराखंड राज्य निर्माण तक के जितने भी इतिहास के महत्वपूर्ण बिंदु हैं उन पर चर्चा करेंगे, ठीक है। क्योंकि ये बहुत विस्तृत टॉपिक हो गया है। फिर इसके बाद हम नया चैप्टर जो परीक्षावाणी का अध्याय चार है उसको शुरू करेंगे अगली बार, ठीक है। तो ये सीरीज़ बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, ये सीरीज़ आपका टोटल निचोड़ है, रिवीजन है दोस्तों, तो इसको आपने बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। इसीलिए इस सीरीज़ को मैंने नाम दिया है परीक्षावाणी महाकुंभ, ताकि इस महाकुंभ में आप गोते लगाकर एग्जाम में किसी भी पॉइंट को गलत ना कर सकें। तो चलिए थोड़ा फ्लैशबैक में जाते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि पंवार वंश का भी पतन हो जाता है दोस्तों। 1804 में हमारा खुड़बुड़ा का युद्ध होता है और वहाँ पर प्रद्युमन शाह वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं, यानी कि संपूर्ण कुमाऊं गढ़वाल में क्या होता है, गोरखा शासन स्थापित हो जाता है। इसके बाद जो हमारे प्रद्युमन शाह के एक पुत्र थे सुदर्शन शाह, सुदर्शन शाह अंग्रेजों को चिट्ठी लिखते हैं कि भैया मुझे मेरा खोया हुआ साम्राज्य वापस दिला दो, तो मैं आपको टैक्स वगैरह जो भी है आपके अधीन ही काम करूंगा, आपको हमेशा पे करूंगा, ठीक है। तो ऐसी कुछ डील होती है। हालांकि ये डील बाद में बोला जाता है, बहुत इतिहासकार बोलते हैं कि धोखा हुआ था सुदर्शन शाह के साथ। अंग्रेज बोलते हैं कि सुदर्शन शाह जी हमने आपकी हेल्प की, गोरखाओं को हमने यहाँ से खदेड़ दिया और युद्ध में लगभग लाखों का व्यय हुआ है, अगर आप पैसे देंगे तो ठीक है, नहीं तो फिर हम आधा राज्य आपसे ले लेंगे। तो अलकनंदा का जो उत्तरी भाग था, यानी कि टिहरी और उत्तरकाशी वाला भाग, सिर्फ वही हमारा सुदर्शन शाह को मिलता है, जबकि हमारा दक्षिणी भाग या दक्षिणी गढ़वाल जो था, पौड़ी वाला जो हिस्सा था, वो पूरा हमारा कुमाऊं कमिश्नरी बनाकर उसमें शामिल कर दिया जाता है। कुमाऊं जनपद बोले हम, क्योंकि कुमाऊं कमिश्नरी जब स्थापित होगी ना, तो कुमाऊं कमिश्नरी स्वतंत्र कमिश्नरी नहीं थी, वो रेवेन्यू फर्रुखाबाद जो कमिश्नरी थी, रेवेन्यू बोर्ड ऑफ फर्रुखाबाद था, उसमें कमिश्नरी ऑफ फर्रुखाबाद भी बोल सकते हैं, तो उसके अधीन काम करती थी वो। तो वहाँ पर हमारा क्या था, कुमाऊं कमिश्नरी स्थापित हुई। बाद में होगी कुमाऊं कमिश्नरी स्वतंत्र कब होगी, जब नैनीताल जाएगी, कुमाऊं मंडल की जब स्थापना हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए थोड़ा यहाँ पे जो की पॉइंट है वो गोरखा शासन से, जो लास्ट टाइम पे हमने डिस्कस नहीं किया। अब क्या होता है देखिए 1814 का वर्ष चल रहा था। 1814 में क्या होता है दोस्तों, सुदर्शन शाह चिट्ठी लिखकर अलग ही परेशान करे थे, ठीक है, ब्रिटिशर्स को, भैया मेरा खोया हुआ साम्राज्य वापस दिलाओ, वापस दिलाओ। और दूसरा क्या हो रहा था कि जो गोरखा लोग थे, गोरखाओं ने जो ब्रिटिशर्स के हस्तांतरित क्षेत्र थे, जैसे कि जो ब्रिटिशर्स के क्षेत्र थे जहाँ से टैक्स वगैरह उनको जाता था, इनमें एक बुटवल प्रांत भी था जो कि गोरखपुर के आसपास था।
तो गोरखाओं ने वो बुटवल प्रांत पे ज़बरदस्ती क्या कर दिया, अधिकार कर लिया। अब अंग्रेजों को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया इस पर। तभी उस समय का जो तत्कालीन जो गवर्नर जनरल था भारत का, हेस्टिंग्स, उसने बोला भैया अब ना, अब नहीं हो सकता, अब हमको युद्ध ही करना पड़ेगा। इसलिए दोस्तों हमारा पहला अभियान होता है, तो पहला अभियान हमारा खलंगा युद्ध होता है, ये देहरादून वाला भयंकर युद्ध होता है खलंगा। अब खलंगा देखिए, खलंगा एक शब्द है दोस्तों, ये भी थोड़ा महत्वपूर्ण है। खलंगा शब्द नेपाली भाषा का शब्द है, ठीक है। खलंगा का किला आपने पढ़ा ना, खलंगा नेपाली भाषा का शब्द होता है और खलंगा का मतलब होता है छावनी, कैंटोनमेंट नेपाली भाषा में, ठीक है। तो इस खलंगा में दोस्तों हमारा 24 अक्टूबर 1814 से लेकर 30 नवंबर 1814 के बीच में आंगल गोरखा युद्ध होता है। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा एक कंफ्यूजन वाला पॉइंट बनता है कि उत्तराखंड में ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन कब हुआ था, 1814, ठीक है। 1814 यहाँ पे सही होना चाहिए, 1814 सही होना चाहिए, लेकिन ऑफिशियली तौर पे हम देखते हैं तो ईस्ट इंडिया कंपनी जब कुमाऊं कमिश्नरी का सृजन होगा मई 1815 में तो तभी माना जाएगा, है ना। लेकिन आयोग ने लास्ट टाइम एग्जाम में क्वेश्चन दिया था कि उत्तराखंड में ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन कब हुआ था, तो 1814 को ही माना था उसने, लेकिन बहुत से राइटर 1815 को वास्तविक वर्ष मानते हैं, वर्ष मानते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आपका बनेगा दोस्तों, अगर दोनों विकल्प आते हैं तो फिर से प्रत्यावेदन होकर क्वेश्चन डिलीट होने की संभावना रहती है, तो ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना। लेकिन अनौपचारिक रूप से हम देखते हैं या औपचारिक रूप से भी जब हम एंटर करेगा कोई आदमी किसी स्टेट में, जब तक उसको विजिट नहीं करेगा तो उसके आगमन का मान ही नहीं सकते ना। जैसे ब्रिटिशर्स भारत में पहली बार आए तो भारत के कुछ एरियाओं को कैप्चर किया उन्होंने, तभी से तो उनका हम टाइम पीरियड मानेंगे ना। तो ये चीज़ है। लेकिन 1814 भी एक हिसाब से नज़रिए से देखें हम सही है, क्योंकि पहली बार 1814 में तो उत्तराखंड की धरती में पैर रख रहे हैं ना ब्रिटिशर्स, इतना ही मतलब है ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन। तो ये खलंगा में युद्ध होता है और यहाँ पर हमारा देहरादून को विजिट कर लेते हैं ब्रिटिशर्स। हालांकि इसमें बहुत भयंकर युद्ध होता है दोस्तों, ठीक है। हाँ, यहाँ पर युद्ध होता है दोस्तों बलभद्र शाह और दूसरा हमारा जो अंग्रेज उसमें कर्नल मोबी भी होता है उसमें और गिलेस्पी भी होता है दोस्तों। ये बहुत भयंकर युद्ध होता है, ठीक है, इकतीस अक्टूबर के आसपास। इसमें जिलेस्पी या गिलेस्पी जो होता है वो मारा जाता है, ठीक है। और बहुत ही इतना भयंकर युद्ध था ये कि इसका मतलब आज भी वहाँ पे आप जाएंगे ना, जो हमारी नदी बहती है रिस्पना नदी, जहाँ पे युद्ध हुआ था उस स्थान पे आज भी हमारा युद्ध स्मारक बना हुआ है, ठीक है। तो बहुत ही आपको पता था गोरखा बहादुर लड़ाके थे। तो इसके बाद देखिए आगे बढ़ते हैं ब्रिटिशर्स और धीरे धीरे क्या होता है अल्मोड़ा पहुंच जाते हैं सभी क्षेत्रों को कवर करते हुए, और अल्मोड़ा में भी फाइनली क्या हो जाता है हमारे ब्रिटिशर्स का अधिकार हो जाता है, ठीक है। तो यहीं से क्वेश्चन अब यहाँ पे जो परीक्षा के पॉइंट है उनको थोड़ा डिस्कस करते हैं। तो कर्नल निकोलस और कर्नल गार्डनर ने अप्रैल 1815 में कुमाऊं के अल्मोड़ा तथा जनरल ऑक्टरलोनी ने 15 मई 1815 को वीर गोरखा सरदार अमर सिंह थापा से मलाव का किला जीत लिया। मलाव मतलब अल्मोड़ा में था उसमें, ठीक है। तो ये एरिया हमारे जीत लिए थे। और जो हमारा दिसंबर 1814 का टाइम पीरियड था वहाँ पे खलंगा के आसपास का जो एरिया था वो भी जीता जा चुका था ब्रिटिशर्स के द्वारा, ठीक है। अब जैसे ही हमारा जो यहाँ पर हमारे जो सुब्बा लोग बैठे होते थे गढ़वाल कुमाऊं में, पता चल गया उन्हें कि अब तो हम हार चुके हैं, क्योंकि बहुत बड़ी सेना लेकर आए थे यहाँ पे ब्रिटिशर्स। तो यहाँ पर फाइनली क्या हो जाती है, ट्रीटी हो जाती है, ठीक है। तो देखा जाए तो यहाँ पे जो सबसे पहले संधि होती है दोस्तों 27 अप्रैल को होती है। 27 अप्रैल को कर्नल गार्डनर और नेपाली गोरखा शासक बमशाह के बीच में हमारी संधि होती है यहाँ पे, ठीक है। बहुत महत्वपूर्ण डेट है, इसको आपने याद रखना है, 27 अप्रैल 1815 को। इसके बाद देखिए बहुत सी बुक्स में 28 मई 1815 भी दिया है। नेपाल के राजा का मोहर लगा एक अधिकार पत्र लाता है, गजराज मिश्र और चंद्रशेखर उपाध्याय आते हैं और संगोली नामक क्षेत्र में ब्रॉडशाह से मिलते हैं। ब्रॉडशाह उसमें अंग्रेज अधिकारी था वहाँ पे, ठीक है, लेकिन ये उतने काम नहीं करती है। तो ये जो 27 अप्रैल 1815 की संधि हुई थी या 1815 की संगौली संधि हुई थी ना, इसको एक मतलब यहाँ पे राजकीय या कानूनी मान्यता प्रदान नहीं की थी नेपाल साम्राज्य ने, यानी कि जो यहाँ पे सुब्बा बैठा था उसने इस पे साइन कर दिया, लेकिन वहाँ से ऑफिशियल सिग्नेचर नहीं हुई। तो नेपाल ने बोला भैया हम इस संधि को नहीं मानेंगे जो ये संधि पहले होती है, ठीक है। तो इसके बाद दोस्तों अमर सिंह थापा भी हमारा कांगड़ा में होता है, जैसे कि यहाँ पे अमर सिंह थापा का नाम हम देख रहे हैं। अब जब हम उत्तराखंड का विस्तार में इतिहास पढ़ते हैं ना, तब ये चीज़ें सभी कैलकुलेट होती हैं एक साथ, मतलब सीरीज में, सीक्वेंस में। अभी थोड़ा आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन मैं अभी फिर भी प्रकाश डालने की कोशिश कर रहा हूँ इन बिंदुओं पर। अमर सिंह थापा सबसे मजबूत और सबसे बहादुर गोरखा सेनापति था। वो सिरमौर और कांगड़ा के क्षेत्रों में उलझा हुआ था, बाद में वापस आता है वो, जैसे पता चलता है ऐसा हो गया। उसके बाद वो भी हार जाता है और अंग्रेजों और अमर सिंह थापा के बीच 28 नवंबर 1815 को संधि होती है, ठीक है। तो बहुत जगह पे अलग-अलग डेट दी गई है दोस्तों, लेकिन जो इसकी ऑफिशियल फाइनल डेट है ना, जिसको हमारी नेपाल सरकार भी एक्सेप्ट करती है, वो हमारी डेट है दोस्तों 4 मार्च 1816, ठीक है। 4 मार्च 1816 को फाइनली क्या होता है, नेपाल राज्य के द्वारा इस संधि को मान्यता प्रदान की जाती है। वो भी क्यों? क्योंकि जो 1815 वाली संधि थी इसको मान नहीं रहे थे ने, नेपाल दरबार वाले, तो अंग्रेजों ने बोला नेपाल पे चढ़ाई शुरू कर दी थी सिक्किम के रास्ते। संगोली पंच, जो पश्चिमी चंपारण बिहार है हमारा, संगोली प्लेस बिहार में पड़ता है, ठीक है। और वहाँ सिक्किम के रास्ते क्या हुआ, नेपाल पे चढ़ाई शुरू कर दी। अब नेपाल शासक डर गया, बोला यार यहाँ से भी अब हमारा राजपाट चले जाएगा, खाली ज़्यादा लालच करना ठीक नहीं है, इसलिए संगोली संधि हो जाती है इनकी। और संगोली संधि में हमारी कुछ बातें होती हैं। अब क्वेश्चन ये बनता है स्टूडेंट्स का कि संगोली संधि किस हिसाब से करें। अब जिस हिसाब से आपके ऑप्शन आएंगे उसी हिसाब से आप चलेंगे। अगर देखिए संगोली नेपाल राज्य ने संगोली की संधि कब हुई क्वेश्चन बनता है, तो संगोली की संधि भैया फिर तो 1815 वाला वर्ष ही सही है। लेकिन क्वेश्चन ये बोलता है, बोलता है एग्जामिनर या बनता है कि नेपाल, नेपाल राज्य ने या नेपाल के द्वारा या नेपाल किंगडम के द्वारा हमारा संगोली संधि को कब मान्यता दी गई, तो फिर हमारा 4 मार्च 1816, ठीक है। या हमारा ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि संगोली संधि की औपचारिक मान्यता या संगोली संधि को औपचारिक मान्यता किस तिथि को दी गई थी, तो 4 मार्च 1816 यही सही उत्तर होगा, ठीक है। बाकी 1815 ही रहेगा, केवल संगोली संधि पूछी जाती है। तो गोरखा और अंग्रेजों के बीच में संगोली संधि कब हुई, तो 1815, ठीक है, हुई थी वो संगोली संधि जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ। 1815 में ये संगोली संधि हुई थी।
कौन से महीने में हमारा नवंबर के महीने में, ठीक है। बहुत सी बुक में दिसंबर भी दिया गया है, यहाँ पे नवंबर दिया गया है। बहुत सी बुक में दिया गया है कि हमारा दो दिसंबर अठारह सौ पंद्रह को पंद्रह को ये संधि होती है ब्रैडशॉ और चंद्रशेखर उपाध्याय के बीच में। वहाँ से जो राजदूत आता है नेपाल का, चंद्रशेखर उपाध्याय जी आते हैं, और इधर से कौन होता है, अंग्रेज ऑफिसर ब्रैडशॉ होता है, ठीक है। तो ये संगौली संधि एक्सेप्टेड हो जाती है यहाँ पे। इसके बाद हमारे संगौली संधि में कुछ टर्म्स भी होते हैं, कुछ कंडीशन रखते हैं नेपाली दरबार वाले। तो गोर इसमें कुछ जो संधि के मुख्य मतलब बिंदु थे उनको हम थोड़ा डिस्कस करेंगे। जैसे कि गोरखाओं ने अपनी दक्षिणी सीमा के किनारे निचली भूमि से अपना दावा छोड़ना स्वीकार किया, यानी कि जो दक्षिणी सीमा आज भी उत्तराखंड राज्य की, इसको पूरा छोड़ के जाएंगे ऐसा बोला। गढ़वाल और कुमाऊं के किले अंग्रेजों को सौंप दिए गए, बिल्कुल है। गोरखे सिक्किम से भी हट गए और काठमांडू में एक ब्रिटिश रेजिमेंट रखना स्वीकार किया, ठीक है। इसी में सबसे ज़्यादा पॉइंट फंस रहा था कि उनके काठमांडू में ब्रिटिश रेजिमेंट नहीं रखना चाह रहे थे उसमें नेपाल राज्य के लोग। और इसके बाद देखिए दोस्तों, गोरखाओं को ब्रिटिश सेना में भर्ती करने पर सहमति हुई, जो आज तक चला रहे हैं। गोरखा रेजिमेंट जो है इसी संगौली संधि की देन है, ठीक है। गोरखा रेजिमेंट, आज भी गोरखा रेजिमेंट में काफ़ी लोग भर्ती होते हैं हमारे। और इसके अलावा देखिए दोस्तों, गोरखा जो शासन था वो गोरखियाली हम पहले ही पढ़ चुके हैं, ज़्यादा इस पर डिस्कस करने की आवश्यकता है नहीं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। संगौली की या हमारी सबसे पहली जो संधि हुई थी या कुमाऊं का समझौता हुआ था गार्डनर और बमसा के बीच में, वो सत्ताईस अप्रैल अठारह सौ पंद्रह को हुआ था। और जो हमारी ऑफिशियल मान्यता मिली संगौली संधि को चार मार्च अठारह सौ सोलह को मिली थी, ठीक है। ये बहुत महत्वपूर्ण है, ध्यान रखेंगे। और तीन मई को, तीन मई अठारह सौ पंद्रह को देखिए अधिसूचना जारी होती है, बहुत महत्वपूर्ण डेट है। तीन मई अठारह सौ पंद्रह को एक अधिसूचना जारी हो जाती है पूरे क्षेत्र में कि कुमाऊं को क्या है अब ब्रिटिश राज्य में मिला दिया गया है, ठीक है। तो यह गार्डनर का कार्यकाल यहाँ पे शुरू हो जाता है। और गार्डनर ज़्यादा टाइम यहाँ पे रह नहीं पाता, क्योंकि गार्डनर फिर हमारा काठमांडू चले जाता है। उसको उच्च अधिकारियों के द्वारा ये लेटर मिलता है कि आप एक राजनीतिक एजेंट बन के ब्रिटिशर्स के काठमांडू दरबार में रहेंगे, तो वो चले जाता है। फिर ट्रेल आता है, कमिश्नर ट्रेल, दूसरा कमिश्नर बनेगा कुमाऊं कमिश्नरी का। तो यहाँ से फिर हमारा ब्रिटिश शासन के हिसाब से शुरू होता है, ठीक है। तो इसके बाद देखिए कुछ हम ब्रिटिश शासन के भी महत्वपूर्ण पॉइंट को डिस्कस करेंगे यहाँ पे। तो सबसे पहले देखिए इसमें महत्वपूर्ण क्या है कि हमारी जो कुमाऊं कमिश्नरी थी, कुमाऊं कमिश्नरी की स्थापना होती है दोस्तों 1815 में। और कुमाऊं कमिश्नरी आरंभ में पहले ही बता चुका हूँ कि ये एक स्वतंत्र कमिश्नरी नहीं थी, ये कमिश्नरी ऑफ फर्रुखाबाद के अधीन होती है, ठीक है। ये ध्यान रखना है आपने, बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है। और इसके साथ साथ देखिए दोस्तों महत्वपूर्ण यह है कि जो हमारी कुमाऊं कमिश्नरी या जनपद कुमाऊं बनाया गया था ना, वो किसके अंतर्गत आता था, तो वो नॉन रेगुलेशन प्रांत के अंतर्गत आता था। यानी कि नॉन रेगुलेशन प्रांत का मतलब था उस समय अंग्रेज़ों के द्वारा विजित या अंग्रेज़ों के द्वारा भारत के जितने भी एरिया कैप्चर थे, वहाँ पर राज्य में जो भी नियम कानून चलते थे, उन नियम कानूनों से उत्तराखंड की धरती को या कुमाऊं कमिश्नरी को मुक्त रखा गया। ये मतलब होता है नॉन रेगुलेशन एक्ट का मतलब, ठीक है। नॉन रेगुलेशन प्रांत जो था।
कहने का मतलब कि जो अदर राज्यों में उस समय ब्रिटिशर्स के नियम कानून चल रहे थे ना, वो नियम कानून, अनुच्छेद, अनुसूचियां जो भी चल रही होंगी वो एक्ट यहाँ पे लागू नहीं हुए, गैर आईनी क्षेत्र इसको घोषित किया गया, ये महत्वपूर्ण है। इसके बाद देखिए कुछ समय के बाद प्रशासनिक सुधार के लिए कुमाऊं जनपद का गठन हुआ। कुमाऊं जनपद का गठन यानी कि अल्मोड़ा ही हम मानते तो 1815, ठीक है, उसमें अल्मोड़ा नैनीताल पूरा मिक्स गढ़वाल तक क्या था, कुमाऊं जनपद था। अभी हमारा जनपद पौड़ी बनेगा। अलकनंदा का दक्षिणी भाग से लेकर कुमाऊं के काली नदी के छोर तक पूरा एक ही हमारी कुमाऊं कमिश्नरी थी या कुमाऊं जनपद था, ये चीज़ का ध्यान रखिएगा आप। और इसके बाद देखिए जैसे अंग्रेज यहाँ पे आते हैं तो उत्तराखंड दो राजनीतिक इकाइयों में बढ़ जाता है। एक तरफ तो हमारी कुमाऊं कमिश्नरी चल रही थी, कुमाऊं जनपद था, दूसरा हमारा टिहरी गढ़वाल राज्य अलग हो गया। सुदर्शन शाह को भी दे दिया, वो अपना राजपाट कर रहे थे वहाँ पे, वहाँ पे राजशाही चल रही थी, यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन चल रहा था ब्रिटिशर्स का। ओके, इसके बाद देखिए दोस्तों परीक्षा में 1840 दिया गया है जो कि गलत है, इसको आप सही करेंगे। पौड़ी जो हमारा जनपद बनता है वो अठारह सौ उनतालीस में बनता है। पिछली बार एग्जाम में क्वेश्चन बना भी था और आयोग ने दोस्तों अठारह सौ उनतालीस ही सही माना है। तो अठारह सौ उनतालीस में कुमाऊं जनपद से पौड़ी को अलग करके एक पृथक जनपद बनाया जाता है और 1840 में ब्रिटिश गढ़वाल का मुख्यालय श्रीनगर से हटाकर पौड़ी लाया जाता है, ठीक है। यानी कि जनपद तो अठारह सौ उनतालीस में बन जाता है पौड़ी, लेकिन तब तक भी जो हमारे ब्रिटिश गढ़वाल का जो मुख्यालय था वो श्रीनगर में था। बाद में श्रीनगर से हटाकर उस मुख्यालय को पौड़ी लाया जाता है, ठीक है। वो 1840 वो सही वर्ष है, उसमें कोई डाउट नहीं है। जबकि पौड़ी जनपद का गठन कब हुआ तो अठारह सौ उनतालीस में हुआ। इसके अलावा देखिए दोस्तों अठारह सौ चौवन का जो वर्ष आता है नैनीताल को कुमाऊं मंडल का मुख्यालय बनाया जाता है, ठीक है। तो अठारह सौ चौवन में नैनीताल को कुमाऊं मंडल का मुख्यालय बना देते हैं। तो इसलिए कुमाऊं मंडल की स्थापना कभी पूछा जाएगा किस वर्ष हुई थी, अठारह सौ चौवन में। कुमाऊं मंडल की स्थापना अठारह सौ चौवन, गढ़वाल मंडल की स्थापना 1969। कुमाऊं मंडल विकास निगम अलग है, गढ़वाल मंडल विकास निगम अलग है, कुमाऊं मंडल अलग है, कुमाऊं कमिश्नरी अलग है। ये अलग अलग पॉइंट होता है, इस पर भी एक अलग वीडियो दी जाएगी जिससे आपको समझ में आएगा, ठीक है। और इससे ज़्यादा मैं यहाँ पे डिस्कस नहीं करने वाला ब्रिटिश शासन के बारे में, क्योंकि हमारे इस यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट है एक उत्तराखंड में ब्रिटिश शासन, वहाँ पे मैंने 11 वीडियोस दिए हैं आपको उत्तराखंड में जो कंप्लीट ब्रिटिश शासन रहा था, प्रशासन रहा था, जो भी इतिहास रहा था, जो भी उनके राजस्व संबंधी कार्य थे और उसके साथ जो भी पॉलिसीज थी, उस पर पूरा वीडियो बना हुआ है जितने कमिश्नर थे। तो इसलिए ज़्यादा डिटेल में पढ़ने के लिए आप चैनल पे जो हमारी प्लेलिस्ट है वहाँ पे जाइए, ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल करके एक प्लेलिस्ट है, वहाँ पे आपको सभी वीडियोस मिल जाएंगे। मैं केवल पॉइंट टू पॉइंट यहाँ पे बात करूँगा। देखिए अब अठारह सौ चौवन का टाइम आ रहा है तो दो ही हमारे पास जनपद थे, एक कुमाऊं जनपद, एक पौड़ी जनपद। इसके बाद अठारह सौ इक्यानवे में क्या होता है दोस्तों, हमारा जो कुमाऊं जनपद था यहाँ इसको दो अलग अलग जनपदों में डिवाइड कर दिया, एक जनपद अल्मोड़ा बन जाता है और एक दूसरा हमारा नैनीताल, ठीक है। तो कुमाऊं जनपद में भी अब दो हो गए, अल्मोड़ा और नैनीताल। तो यानी कि अठारह सौ इक्यानवे के आसपास उत्तराखंड में तीन जनपद थे, कौन कौन से, अल्मोड़ा, नैनीताल एंड पौड़ी गढ़वाल, ठीक है। और हमारा वो टिहरी रियासत में तो राजा लोग अपना शासन कर रहे हैं। और देखिए अठारह सौ इक्यानवे में ही राज्य में नॉन रेगुलेशन प्रांत सिस्टम को भी समाप्त कर दिया, ठीक है। इसमें बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी है, हाँ, बहुत सी बुक्स में इसको 1938 दिखाया गया है, ठीक है। तो इस पॉइंट को ज़्यादा ध्यान में रखना सही नहीं है।
1902 में संयुक्त प्रांत आगरा और अवध का गठन कर उत्तरांचल के इसी क्षेत्र में मिला दिया, बिल्कुल सही है दोस्तों। उन्नीस सौ सैंतीस से संयुक्त प्रांत में और जनवरी 1950 से उत्तर प्रदेश का अंग बन जाता है हमारा उत्तराखंड, बिल्कुल सही है। 1904 के नैनीताल गजेटियर में इस राज्य को हिल स्टेट नाम दिया गया था, ये भी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो किस गजेटियर में हिल स्टेट नाम दिया गया था राज्य को? तो 1904 के नैनीताल गजेटियर में, ठीक है। तो हिल स्टेट ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, इसको याद रखिएगा, ये पूछा भी गया पूर्व में। देखिए मैं ब्रिटिश गढ़वाल पे ज़्यादा बात नहीं करूंगा, मतलब ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल पे दोस्तों फिर से बोल रहा हूँ क्योंकि उस पर वीडियो पहले से दी हुई है, ठीक है, तो ज़्यादा लंबा हो जाएगा वीडियो। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति यहाँ पे होती है दोस्तों। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय दोस्तों हमारा जो कमिश्नर था वो था king of Kumaon Henry Ramsay, ठीक है। हेनरी रैमजे ने बड़ी कुशलता से इस स्वतंत्रता आंदोलन का दमन कर दिया था, यानी कि जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी इसका दमन कर लिया था हेनरी रैमजे ने बड़ी आसानी से, ठीक है। क्योंकि देखिए सूचना का उसने ज़्यादा, जो सूचना कम्युनिकेशन हो रहा था ना, कम्युनिकेट नहीं होने दिया उसने आपस में लोगों को, सूचनाएं आ ही नहीं पाई। सत्तावन की क्रांति शुरू भी हो गई देश में, यहाँ बहुत बाद में पता चला, दो महीने बाद लोगों को पता चल रहा है, हैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो गई, ऐसा बोल रहे हैं उत्तराखंड के लोग, ठीक है। तो इस वजह से भी बच गया। दूसरा बहुत कुशल प्रशासनिक योग्य और उच्च नेतृत्व वाला क्षमता वाला ये शासक रहा, मतलब जो कमिश्नर था ना हेनरी रैमजे, इसके बारे में भी पूरा वीडियो है, ठीक है। और लॉर्ड डलहौजी का चचे, चचेरा भाई था, तो बहुत ज़्यादा ऊपर से भी इसको सपोर्ट रहता होगा, बहुत चीज़ें रहती होंगी उसमें, ठीक है। अब उत्तराखंड की बात करते तो अठारह सौ सत्तावन में उत्तराखंड में जो पहली क्रांति हुई थी, तो क्रांतिवीर नामक संग, संगठन बनाया था दोस्तों। उत्तराखंड का पहला क्रांतिकारी माना जाता है किसको? कालू मेहरा को, ठीक है। ये महत्वपूर्ण पॉइंट है। उत्तराखंड का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम सेनानी कौन? कालू मेहरा, ठीक है। और एक हज़ार लोग यहाँ पे अधिकार कर लेते हैं, एक हज़ार लोगों के द्वारा हल्द्वानी पे अधिकार हो जाता है, लेकिन बड़ी मुश्किल से, मतलब या बड़ी मुश्किल से तो नहीं बोलूँगा, बड़ी आसानी से अंग्रेज क्या करते हैं, मुक्त करवा लेते हैं इसको, ठीक है। और बहुत से क्रांतिकारियों को पकड़ा जाता है, चांदमारी दी जाती है किसी को। चांदमारी का मतलब होता था बड़े पहाड़ी से नदी में फेंक देना, ठीक है। फांसी का गधेरा इसी समय ज़्यादा फेमस हुआ, ये भी क्वेश्चन बनता है, फांसी का गधेरा क्या है। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान जो भी क्रांतिकारी थे उनको पकड़कर फांसी के गधेरे में लटका दिया जाता था। जिस स्थान पर इसको, इनको लटकाया जाता था, बाद में कालांतर में फांसी का गधेरा इसी को बोला गया, ठीक है। ये नैनीताल के आसपास है कहीं। इसके बाद देखिए थोड़ा हमारा आ जाते हैं, अब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति बीत जाती है, बहुत से काम होते हैं, ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल में ये सब चीज़ें हम पढ़ते हैं। अठारह सौ सत्तर में क्या होता है, अल्मोड़ा राज्य में डिबेटिंग क्लब की स्थापना होती है दोस्तों। और अठारह सौ इकहत्तर में अल्मोड़ा से राजनीतिक चेतना के लिए एक पत्र निकलता है, अल्मोड़ा अखबार, ठीक है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। अठारह सौ छियासी का जो वर्ष आता है इसमें कांग्रेस के दूसरे सम्मेलन में, क्योंकि कांग्रेस की स्थापना होती है अठारह सौ पिचासी में, और एटी सिक्स में इसका जो दूसरा अधिवेशन था इसमें ज्वालादत्त जोशी ये भाग लेते हैं, ठीक है, ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है। और बीसवीं शताब्दी में हमारा 1903 में हैप्पी क्लब की स्थापना करते हैं कौन? गोविंद बल्लभ पंत, ठीक है। तो हैप्पी क्लब उसमें हाई स्कूल में पढ़ रहे होते हैं गोविंद बल्लभ पंत, और आ, उसी समय लोगों के अंदर मतलब देश प्रेम, देश प्रेम की भावना का उत्प्रेरित करने के लिए, राजनीतिक चेतना के लिए हैप्पी क्लब बना लेते हैं, ठीक है।
और बंगाल विभाजन होता है आपका 1905 में, आपको पता ही है, उसमें बहुत ज़्यादा बहिष्कार, स्वदेशी आंदोलन रहता है, ठीक है, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार वगैरह इसमें किया जाता है। बाद में वन नीति की हम बात करते हैं तो वन आंदोलन बहुत चरम पे थे दोस्तों। 1911 से 1917 के बीच बहुत व्यापक वन आंदोलन उत्तराखंड की धरती में चलते हैं। और इस टाइम पे दोस्तों हम देखते हैं एक और महत्वपूर्ण आंदोलन चरम पे आ जाता है, कुली बेगार आंदोलन, ठीक है। तो 1910 से लेकर 1920 के बीच तक का जो समय रहा बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहा उत्तराखंड में आंदोलनों की दृष्टि से। वन आंदोलन चले उसमें और इसके साथ साथ हमारा कुली बेगार आंदोलन चला। और इसी बीच में हम देखते हैं कि बहुत सी राजनीतिक इकाइयाँ भी बनी है, हमारे संगठन भी बने, जैसे कि कुमाऊं कांग्रेस बनती है दोस्तों, अल्मोड़ा कांग्रेस या कुमाऊं कांग्रेस 1912 में, ठीक है। होम रूल लीग बनती है यहाँ पे 1914 में, और फाइनली एक क्षेत्रीय संगठन बनता है कुमाऊं परिषद 1916 में, ये महत्वपूर्ण है, ठीक है। देखिए उस समय क्या होता था, यहाँ के लीडर्स जाते थे ना कांग्रेस के अधिवेशन में, तो वहाँ पे अपनी बातें रख ही नहीं पाते थे। तो लीडर्स को लगा यार अपनी क्षेत्रीय समस्याओं को सॉल्व करने के लिए हमारा एक क्षेत्रीय संगठन होना चाहिए, तो इसीलिए कुमाऊं परिषद की स्थापना होती है 1916 में। और इस कुमाऊं परिषद के हमारे अधिवेशन भी होते हैं, छः अधिवेशन होते हैं, ठीक है। और फाइनली फिर ये कुमाऊं कांग्रेस में इसका विलय हो जाता है कुमाऊं परिषद का। तो इनका जो मेन मोटो था ना वन आंदोलन और कुली बेगार, वो ये कंप्लीट ही करवा लेते हैं इससे, ठीक है। तो तिलक और बेसेंट द्वारा जो 1914 में शुरू किया गया था होम रूल स्वशासन, स्वशासन, होम रूल का मतलब होता है स्वशासन, हमारा अपना शासन खुद दे दो हम कर लेंगे, ये होता है। तो इससे प्रेरित होकर राज्य में होम रूल लीग बनी थी, ठीक है। दक्षिण अफ्रीका से लौटने के बाद 1916 में गांधी जी देहरादून आए थे, बिल्कुल देहरादून तक आए थे दोस्तों, ठीक है। लेकिन गढ़वाल प्रभाग में देहरादून तक ही आए थे, ऐसा नहीं कि कुमाऊं में आए थे। कुमाऊं में जो पहली यात्रा इनकी उन्नीस सौ उनतीस में ही रही। इसके अलावा कुमाऊं परिषद का गठन होता है दोस्तों, तो कुमाऊं परिषद के सब अधिवेशन, उसकी ट्रिक वगैरह सब पहले ही चैनल पे मौजूद है, आप ज़रूर देखिएगा उसको, ठीक है। 1926 में कुमाऊं परिषद की स्थापना कब हुई? 1916 में। किस लिए? क्षेत्रीय समस्याओं के लिए। और दूसरा, कुमाऊं परिषद का कुमाऊं कांग्रेस में विलय कब हुआ? तो 1926। ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। कुमाऊं परिषद जो है ये मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है आधुनिक इतिहास का। उत्तराखंड की मॉडर्न हिस्ट्री बोलूँ मैं, या उत्तराखंड का स्वतंत्रता आंदोलन बोलूँ, या उत्तराखंड का आधुनिक इतिहास से हम इसको अगर लेते हैं टॉपिक को, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिससे एग्जाम में एक प्रश्न हमेशा बनता है। या तो आपका अधिवेशन से क्वेश्चन बन जाएगा, या स्थापना से क्वेश्चन बन जाएगा, या इसमें जो भी महत्वपूर्ण प्रस्ताव लिए गए थे उससे क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है, या विलय से क्वेश्चन बन जाएगा, या स्थापना से। कुमाऊं परिषद बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, इससे जुड़ा हुआ एक भी पॉइंट आपको हमेशा याद होना चाहिए और बिल्कुल गलती नहीं होनी चाहिए इसमें। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों हमारा गढ़वाल में दोस्तों गढ़वाल कांग्रेस कमेटी का गठन भी होता है 1918, बहुत सी बुक्स में 1919 भी दिया है, ठीक है। ऑप्शंस के हिसाब से आपने चलना है, कुछ ऑथेंटिक बुक्स में 1919 दिया है गढ़वाल कांग्रेस कमेटी, जबकि बहुत सी बुक्स में 1918 भी दिया है।
और हमारे जो अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा और बैरिस्टर मुकुंदी लाल जी थे, इन्होंने 1919 के अमृतसर कांग्रेस में भी भाग लिया दोस्तों। फिर 1920 का वर्ष आता है, भारतीय इतिहास में भी बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि भारत में एक आंदोलन की शुरुआत होती है, असहयोग आंदोलन शुरू हो जाता है। तो यहाँ पर भी इसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिलता है और ख़ासकर इसी दौर में हमारा चल रहा होता है दोस्तों उत्तराखंड की धरती में कुली बेगार आंदोलन। और मकर संक्रांति 1921 के दिन ही कुली बेगार जो हमारी प्रथा थी उसका अंत कर दिया जाता है अनौपचारिक रूप से बागेश्वर सरयू नदी के तट पर। और इसके वास्तविक जो हीरो होते हैं उस समय वो बद्रीदत्त पांडे जी होते हैं, ठीक है। कुर्मांचल केसरी उनको उपाधि मिल जाती है यहाँ पे। और उत्तराखंड की ये क्रांति जो थी 1921 वाली कुली बेगार जो आंदोलन था वो सफल हो जाता है। और इस आंदोलन के सफल होने के बाद गांधी जी ने इसको रक्तहीन क्रांति बोला था, जबकि हमारे जो स्वामी सत्यदेव थे उन्होंने इसको असहयोग की पहली ईंट कहा था, क्योंकि पूरे देश में असहयोग आंदोलन चल रहा था। उस दौरान ये खुशी की बात गई कि एक आंदोलन एक छोटे से रीजन में हमारा एक जो आंदोलन चल रहा था बड़ा, वो सफल हो गया। बागेश्वर में जो कुली बेगार के रजिस्टर थे वो बहा दिए गए, लोगों ने बोला अब हम कुली बेगार नहीं देंगे, ठीक है। इसके बाद गांधी जी की कुमाऊं यात्रा होती है दोस्तों उन्नीस सौ उनतीस। गांधी जी की यात्रा बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों, बहुत जगह वो घूमते हैं और इस यात्रा में वो हमारा कौसानी में प्रवास करते हैं और कौसानी को वो भारत का स्विट्ज़रलैंड संबोधित करते हैं, ये महत्वपूर्ण है, ठीक है। और इसी बीच वो बागेश्वर भी जाते हैं यहाँ पर, और बागेश्वर में ही भेंट भी होती है चंद्र सिंह गढ़वाली और गांधी जी की, ठीक है। ये भी एक महत्वपूर्ण पॉइंट है। कभी क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में कि गांधी जी और चंद्र सिंह गढ़वाली की भेंट कहाँ पे हुई थी, तो बागेश्वर में इनकी भेंट होती है। चंद्र सिंह गढ़वाली उस समय छुट्टी आए थे उन्नीस सौ उनतीस में और गांधी जी से उस समय इतने प्रेरित हुए। इसी के बाद तो अगला साल आता है 1930 का, जब पेशावर कांड होता है, जहाँ पर चंद्र सिंह गढ़वाली निहत्थे जो अफगान भाई थे हमारे उसमें, क्योंकि अफगान तक का एरिया पूरा हमारे अंदर ही था ना, विभाजन तो हुआ नहीं था। वहाँ पर हमारे खुदाई खिदमतगार वाले जो लोग थे वो आंदोलन कर रहे थे, लाल कुर्ती वाले। तो अंग्रेजों ने ऑर्डर दिया कि भैया भून दो इनको गोली से। तो चंद्र सिंह गढ़वाली ने बोला था गढ़वाली सीज फायर, तो किसी ने गोली नहीं चलाई और ये बर्खास्त हो जाते हैं सेना से, यानी कि कोर्ट मार्शल हो जाता है इनका, ठीक है। तो बहुत लंबी कहानी है चंद्र सिंह गढ़वाली वाले टॉपिक में, आप देखिएगा जरूर। इसके बाद देखिए ब्रिटिश गढ़वाल में पहला जो राजनीतिक सम्मेलन होता है दोस्तों वो 1930 में होता है दुगड्डा में, महत्वपूर्ण है। दुगड्डा जो है देखो ऐतिहासिक नगरी तो रही, साथ ही आंदोलन की एक भी जन्मस्थली भी रही थी दुगड्डा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। और दुगड्डा की जो हमारी स्थापना की धनीराम मिश्र ने की, ये याद रखना है आपने। इसके बाद देखिए तेईस अप्रैल मैं बता चुका हूँ, तेईस अप्रैल 1930 को पेशावर कांड हुआ था। पेशावर कांड हमारा, इसके जो नायक थे वो चंद्र सिंह गढ़वाली थे और चंद्र सिंह गढ़वाली का संबंध दो बट्टा अठारह गढ़वाल राइफल्स से था, ध्यान रखेंगे, ठीक है। पेशावर कांड से प्रभावित होकर मोतीलाल नेहरू ने संपूर्ण देश में गढ़वाल दिवस मनाने की घोषणा की थी। क्वेश्चन बन सकता है किस व्यक्ति ने संपूर्ण देश में गढ़वाल दिवस मनाने की घोषणा की। ऑप्शन आ जाएंगे महात्मा गांधी, मोतीलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, कोई भी अदर ऑप्शन आ जाएगा, बड़ा नाम आ जाएगा, तो आपको याद रखना मोतीलाल नेहरू ने बोला था। अब देखिए राज्य आंदोलन हमारा चल चुका है, अभी स्वतंत्रता आंदोलन माफ कीजिएगा, ठीक है, राज्य आंदोलन अभी आएगा।
तो स्वतंत्रता आंदोलन की कुछ महत्वपूर्ण घटनाएँ जो हैं दोस्तों, उनमें सबसे पहले तो आ जाता है हमारा कुली बेगार आंदोलन जो कि सफल रहा, ठीक है। इसके बाद जो हमारा दोस्तों आ जाता है दूसरी घटना जो है दोस्तों, ये हमारा पेशावर कांड आ जाता है। पेशावर कांड भी वहाँ पे बहुत ज़्यादा वायरल हो जाता है, बहुत ज़्यादा इसका इम्पैक्ट पड़ता है तत्कालीन स्वतंत्रता आंदोलन में। इसके बाद देखिए दोस्तों, उग्रवादी संगठन भी हमारे कुछ रहे, मतलब गर्म जोश जिसको हम बोलते हैं, उग्र राष्ट्रवादी आंदोलन में भी राज्य के अनेक युवकों ने भाग लिया, जिसमें 1930 दिल्ली में एक स्टोर था, गाड़ोदिया स्टोर, तो एक स्टोर को लूट लिया हमारे कुछ भाइयों ने, जिनका नाम था भवानी सिंह रावत जी। तो भवानी सिंह रावत जी का संबंध था गाड़ोदिया स्टोर डकैती कांड से, ठीक है, 1930 में हुआ था ये। और इसके अलावा देखिए दोस्तों और भी हैं बहुत से महत्वपूर्ण नाम हैं इसमें अगर हम बात करते हैं, ठीक है। जैसे मैं बोलूँ दोस्तों, हमारा सालम क्षेत्र में बहुत ज़्यादा यहाँ पे उस समय स्वतंत्रता आंदोलन की जो मांग थी बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही थी और बहुत से लीडर्स थे जो वहाँ पे स्थानीय लोगों को गाइड कर रहे थे, लीड कर रहे थे। तो यहाँ पर क्या हुआ दोस्तों, अगस्त उन्नीस सौ बयालीस में उत्तराखंड में बहुत सी हड़तालें प्रदर्शनी होती हैं दोस्तों। अल्मोड़ा में पुलिस ने आंदोलनकारियों पर गोली चलाई दोस्तों, जिसमें हीरामणि और हरिकृष्ण बद्रीदत्त व कांडपाल शहीद हो गए, ठीक है। और सलम की जो सालम क्षेत्र था अल्मोड़ा का, यहाँ पर सालम क्षेत्र की तरह सल्ट क्षेत्र में भी क्या हुआ, पाँच सितंबर उन्नीस सौ बयालीस को खुमाण नामक स्थल पर क्या होता है दोस्तों, ब्रिटिश सेना ने जनता पे गोली चला दी। इसीलिए महात्मा गांधी ने कुमाऊं का बारदोली कहा है दोस्तों, ये सल्ट नामक क्षेत्र को, ठीक है, खुमाण या सल्ट को कुमाऊं का बारदोली कहा गया है। और आज भी खुमाण में पाँच सितंबर को क्या होता है, शहीद मेला लगता है। ये कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट है दोस्तों, ठीक है। बाकी देखिए महिलाओं की भी बहुत भागीदारी रही इसमें दोस्तों, महिलाओं की भागीदारी रही जिसमें प्रमुख जो नाम आते हैं जैसे कुंती वर्मा हो गया दोस्तों हमारा, बिस्नी देवी शाह हो गया और आ, मंगला देवी हो गया, रेवती देवी हो गया, बहुत महत्वपूर्ण नाम है दोस्तों, ठीक है। तो इनको आपने अच्छे से याद रखना है। सरला बहन से क्वेश्चन बनता है कि सरला बहन का जो मूल नाम था क्या था वो, तो कैथरीन हेलीमन था, ठीक है, कैथरीन हाइलामन था, ध्यान रखेंगे, कैथरीन हाइलामन, ठीक है। इसके अलावा इस बीच बहुत सी पत्र पत्रिकाएं भी आई दोस्तों जिनका योगदान रहा स्वतंत्रता आंदोलन में, जिसमें प्रमुख है अल्मोड़ा अखबार आया दोस्तों हमारा अठारह सौ इकहत्तर में आया और बाद में अल्मोड़ा अखबार बंद हो जाता है। तो 1918 में क्या करते हैं हमारे अल्मोड़ा अखबार के तत्कालीन जो संपादक थे बद्रीदत्त पांडे, वो अपना ही न्यूज़पेपर निकाल देते हैं शक्ति नाम से, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण है। और उत्तराखंड की धरती का पहला न्यूज़पेपर कौन सा था, तो वो हमारा द हिल्स था, मसूरी से पब्लिश हुआ था। इसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों उन्नीस सौ एक में देहरादून से कुली बेगार की प्रथा के विरुद्ध गढ़वाल यूनियन जो था या गढ़वाल हितकारिणी जो सभा थी, उन्नीस सौ एक में इसका गठन हुआ था। तो इन्होंने ही 1905 में दोस्तों गढ़वाली नामक अखबार निकाला था। वैसे गढ़वाल समाचार भी आता है 1902 में, उतना खास पॉपुलर नहीं हो पाता है। तो 1905 में हमारा गढ़वाली समाचार पत्र आता है, ठीक है।
और उन्नीस सौ उनतालीस में भक्त दर्शन और भैरव दत्त के संपादक में कर्मभूमि आया दोस्तों। और 1941 में देहरादून से प्रकाशित हुआ युगवाणी, ठीक है। तो इसने भी बहुत ज़्यादा आंदोलन को सक्रिय किया। आंदोलन को सक्रिय करने वाली अन्य पत्रिकाओं की बात करें तो तरुण कुमाऊं, ठीक है, बैरिस्टर मुकुंदी लाल जी के द्वारा निकाली गई तरुण कुमाऊं, ठीक है। और विक्टर मोहन जोशी ने भी हमारी पत्रिका निकाली। विक्टर मोहन जोशी का जो सेपरेट टॉपिक है उत्तराखंड की महान विभूतियों में, आप ज़रूर देखिएगा, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों, एक और महत्वपूर्ण है, दलितों के उत्थान के लिए हमारा समता निकाला गया, मुंशी हरिप्रसाद टमटा जी के द्वारा बहुत महत्वपूर्ण पत्र था। और इसके अलावा भी बहुत से और पत्र आए इस बीच में, बहुत से पत्र जिनका अगर हम पत्रकारिता का इतिहास पढ़ते हैं उत्तराखंड का तो आप तब जाके देखेंगे कितने पत्र यहाँ पे निकलते हैं। हर लीडर कोई ना कोई पत्र निकालता है, लेकिन उतना लंबा उनका कार्यकाल नहीं चल पाता है पत्रों का, ठीक है, क्योंकि फाइनेंशियल इश्यू हो जाते हैं और ब्रिटिशर्स के खिलाफ लिखने में उनको बड़े-बड़े जुर्माने हो जाते थे, तो वो चुका ही नहीं पाते थे जुर्मानों को। उसके बाद क्या होता था, बंद हो जाता था पेपर। इसमें एग्जाम्पल बोला पुरुषार्थ हो गया, ठीक है, विशाल कीर्ति हो गया, और बहुत से न्यूज़पेपर थे जो ऐसे ही असमय बंद हो जाते हैं, ठीक है, गढ़देश, मनदेश, बहुत से न्यूज़पेपर। तो ये हैं दोस्तों। इसके बाद देखिए आज़ाद हिंद फौज में योगदान की अगर हम बात करते हैं तो उत्तराखंड से देखिए आज़ाद हिंद फौज में भी बहुत से लोगों ने भाग लिया था। और पितृ शरण रतोड़ी जी जो थे हमारे, ये बहुत महत्वपूर्ण नाम है। आज़ाद हिंद फौज में एक महत्वपूर्ण पद पे थे, कर्नल पद पे थे, ठीक है। और सूबेदार लेफ्टिनेंट चंद्रसेन नेगी को सिंगापुर में जो ट्रेनिंग स्कूल था इसका कमांडर नियुक्त किया गया था। आज़ाद हिंद फौज जो इसका गठन हुआ था, पूरा देख रेख इसकी जो करते हो तत्कालीन जो भारत के महान व्यक्ति माने जाते हैं एक हिसाब से सुभाष चंद्र बोस, उनके द्वारा किया जा रहा था, ठीक है। और आज़ाद हिंद फौज की गठन का सबसे पहले विचार किसके मन में आया तो कैप्टन मोहन सिंह के मन में आया था। ये कुछ पॉइंट हैं जीएस में भी बनते हैं। जन आंदोलन की बात करते हैं तो कुली बेगार आंदोलन हम पढ़ चुके हैं दोस्तों, 1921, 14 जनवरी 1921 मकर संक्रांति के दिन कुली बेगार प्रथा का अनौपचारिक रूप से अंत हुआ उत्तराखंड की धरती में। औपचारिक रूप से 1923 में, मतलब जब जियो आता है गवर्नमेंट का, ब्रिटिश गवर्नमेंट का जियो आता है और बोला जाता है उसमें कि कुली बेगार जो होगी अब प्रथा खत्म की जाती है और ये हमारा क्या होगा कि हाँ, कानूनी मान्यता इसकी जो है समाप्त की जाती है, मतलब कानून जो हमारे अधिकारी होंगे वो बाध्य नहीं करेंगे लोगों को इसके लिए। तो 1923 में ऑफिशियल इसका गवर्नमेंट ऑर्डर आता है, जबकि अनौपचारिक रूप से हम देखें तो 1921 में ही मकर संक्रांति के दिन कुली बेगार प्रथा समाप्त हो चुकी थी, ठीक है। इसके बाद देखिए टिहरी राज्य आंदोलन भी चलता है, बहुत ज़्यादा फेमस है टिहरी राज्य आंदोलन दोस्तों, क्योंकि प्रजा प्रजातंत्रात्मक जो शासन था दोस्तों, जो हमारा राजशाही थी ना, राजशाही टिहरी की बहुत ज़्यादा चरम पे पहुंच गई थी। यानी कि टिहरी में उसमें क्या होता था, राजा लोग बाहर चले जाते थे देश से और लोकल जो कर्मचारी थे वो बहुत ज़्यादा सताते थे स्थानीय पब्लिक को। इससे खिन्न होकर वहाँ के जो पढ़े लिखे लोग थे लाइक श्रीदेव सुमन जैसे और भी जो अन्य लोग थे, वो चाहते थे कि राजशाही खत्म की की जाए यहाँ पे, ठीक है, डेमोक्रेसी ये एक हिसाब से शुरू की जाए, इस तरह की बात हुई थी वहाँ पे। और इसी में दोस्तों क्या होता है, बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव आते हैं।
इसी आंदोलन के दौरान। और फाइनली श्रीदेव सुमन जो होते हैं उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है और श्रीदेव सुमन 1944 में अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल पे बैठ जाते हैं, ठीक है, खाना पीना बंद कर देते हैं। और 25 जुलाई 1944 को चौरासी दिन के भूख हड़ताल के बाद श्रीदेव सुमन जी शहीद हो जाते हैं, वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं, शहीद हो जाते हैं, ठीक है। तो श्रीदेव सुमन जैसे ही शहीद होते हैं दोस्तों, तो ये घटना जो है, ये जो न्यूज़ होती है, ये बहुत जंगल की आग की तरफ फैल जाती है पूरे गढ़वाल में उस समय। और उसके बाद बहुत ज़्यादा यहाँ पे क्या होता है, पब्लिक का आक्रोश हो जाता है। और पब्लिक आक्रोश जैसे होता है दोस्तों, तो फिर हमारे जो राजा थे तत्कालीन नरेंद्र शाह, वो डर जाते हैं और अपना गद्दी से बाहर हट के वो मानवेंद्र शाह को 1946 में गद्दी में बैठाते हैं। और इसके साथ साथ देखिए दोस्तों, इसी इसी टाइम पीरियड पे क्या होता है दोस्तों कि धीरे धीरे फिर इनको भी लगने लगता है जनता जो है हावी हो रही है। और एक तरफ कुमाऊं के लोग क्या करते हैं, पृथक राज्य आंदोलन की मांग करते हैं 1946 में। कुमाऊं के लोगों ने यहाँ लेटर वगैरह देना शुरू कर दिया था, क्योंकि संयुक्त प्रांत हमारा मुख्यमंत्री गोविंद वल्लभ पंत जी बन गए थे। अब गोविंद वल्लभ पंत जी लेकिन चाहते ही नहीं थे कभी कि हमारा एक पृथक राज्य भी बने, उत्तराखंड पृथक उत्तराखंड के पक्ष में थे ही नहीं वो कभी, ठीक है। तो ये घटनाएं होती हैं। फाइनली एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास का दिन आता है दोस्तों। और 1948, हाँ, कीर्तिनगर जो आंदोलन है दोस्तों, कीर्तिनगर आंदोलन में मोलूराम भंडारी और नागेंद्र सकलानी नामक दो व्यक्ति यहाँ पे शहीद हो जाते हैं दोस्तों। ये महत्वपूर्ण पॉइंट है। तो कीर्तिनगर आंदोलन कब हुआ था? तो 1948 में हुआ था, ठीक है। इसके बाद देखिए ज़्यादा देर तक राजशाही चल नहीं पाती और एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास को टिहरी संयुक्त प्रांत का एक जिला बन जाता है, पचासवां जिला। उत्तराखंड का उस समय के हिसाब से देखें तो तीन जनपद पहले से चल रहे थे, कौन कौन से? अल्मोड़ा, नैनीताल और पौड़ी। अब चौथा बन गया टिहरी। और उत्तर प्रदेश या संयुक्त प्रांत की बात करते हैं उस हिसाब से संयुक्त प्रांत का पचासवां जनपद बनता है हमारा, कौन सा? टिहरी गढ़वाल, ठीक है। और विलीनीकरण, विलीनीकरण जो पत्र होता है इस पर साइन कर देते हैं मानवेंद्र साहब, ये ध्यान रखना है आपने। आप कुछ अन्य आंदोलनों की बात करते हैं, डोलापाल के आंदोलन दोस्तों, तो ये शिल्पकारों से संबंधित आंदोलन था और इसका नेतृत्व किया था जयानंद भारती ने। इसका जो टाइम पीरियड है कोई फिक्स टाइम पीरियड नहीं है, एक दशक तक चला है पूरा आंदोलन, तो इसका कोई टाइम पीरियड थोड़ी होता है फिक्स, ठीक है। तो अगर कभी क्वेश्चन बनता है डोल का, डोला पालकी जो आंदोलन है, इसमें सिंपली ये क्वेश्चन बनता है कि इसके प्रवर्तक कौन थे, तो जयानंद भारती थे। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों सड़क आंदोलन, तो सड़क आंदोलन भी चला दोस्तों, इसका भी कोई फिक्स टाइम नहीं है। उन्नीस सौ अड़तीस से लेकर 1940 के बीच में उत्तराखंड में गाड़ी सड़क आंदोलन चला था। उनतालीस और चालीस, जो चालीस है, उनतालीस और चालीस, ये इसका ऑफिशियल टाइम रहेगा, ठीक है। कनकटा बैल बनाम भ्रष्टाचार आंदोलन भी चला, जिसमें क्या होता है कि बैल के कान काट कर दो बार मृत घोषित करके उसको बीमे की राशि हड़प ली जाती है, यानी कि दो बार दिखा देते हैं मरा हुआ बैल और फिर भी उसका जो इंश्योरेंस होता है वो खा लिया जाता है, ठीक है। कोटा खर्रा आंदोलन चला था दोस्तों, तो ये कोटा खर्रा आंदोलन किससे संबंधित था, इतना ही क्वेश्चन बनेगा यहाँ से। तो कोटा खर्रा आंदोलन भूमिहीनों को भूमि वितरण, भूमिहीन जो व्यक्ति थे जिनके पास ज़मीन नहीं थी अपनी और किसान, तो इन लोगों को अपनी ज़मीन मुहैया करवाना इस आंदोलन का मकसद था, कोटा खर्रा आंदोलन का।
इसके बाद शराब विरोधी आंदोलन भी चला दोस्तों राज्य में, ठीक है। तो शराब विरोधी आंदोलन बहुत से नारे भी इस बीच फेमस हुए। उन्नीस सौ चौरासी में जो हमारा उत्तराखंड संघर्ष वाहिनी ने एक स्टेटमेंट दी कि नशा नहीं रोजगार दो, बहुत फेमस हो गया था। तो राज्य में बहुत ज़्यादा हमारा उन्नीस सौ चौरासी के आसपास शराबबंदी आंदोलन देखने को मिलता है। इसके बाद देखिए विश्वविद्यालय आंदोलन, ये भी महत्वपूर्ण है। तो विश्वविद्यालय आंदोलन की बात करते हैं दोस्तों, तो हमारे उन्नीस सौ पचपन छप्पन में ही विश्वविद्यालय आंदोलन शुरू हो जाता है कि हमको एक अलग पृथक विश्वविद्यालय दीजिए, क्योंकि उसमें जो कुमाऊं गढ़वाल के लोग थे उनको पढ़ने के लिए बहुत दूर दूर जाना पड़ता था, लाइक लखनऊ विश्वविद्यालय या Allahabad university, B H U Banaras Hindu विश्वविद्यालय, ठीक है। तो यहाँ पर कोई विश्वविद्यालय था नहीं, तो इसको देखते हुए हमारे एन डी तिवारी ने प्रयास किया दोस्तों, और फाइनली क्या हुआ, नारायण दत्त तिवारी की ही देन मानी जाती है जो कुमाऊं विश्वविद्यालय और गढ़वाल विश्वविद्यालय दोनों की स्थापना उन्नीस सौ तिहत्तर में होती है, और इन दोनों की स्थापना का श्रेय कम्प्लीटली हम देखें तो ये नारायण दत्त तिवारी को ही जाता है, ठीक है। तो ये पूरी हमारी घटना है दोस्तों, इसमें ज़्यादातर जो घटनाएं ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल में डिस्कस की हुई हैं, तो तभी मैंने यहाँ पे ज़्यादा इनको डिस्कस नहीं किया है, ठीक है। अब हम सीधे देखेंगे पृथक राज्य आंदोलन। तो पृथक राज्य आंदोलन की हम बात करते हैं दोस्तों, तो सबसे पहले देखिए पृथक राज्य आंदोलन की शुरुआत कहाँ से होती है। सबसे पहले देखिए अठारह सौ सत्तानवे, बहुत कम बुक में दिया हुआ है, लेकिन अठारह सौ सत्तानवे में जब महारानी विक्टोरिया आई थी ना, तो महारानी विक्टोरिया को भी एक ज्ञापन दिया जाता है। उस समय तत्कालीन जो बुद्धिजीवी वर्ग के लोग थे उन्होंने एक ज्ञापन दिया था कि भैया हमारा जो राज्य है भौगोलिक विषमताओं वाला राज्य है और प्राकृतिक रूप से भी समृद्ध राज्य है और इसको अलग से ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, अलग से यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन की ज़रूरत है, इसलिए एक अलग राज्य बना दो महारानी जी, ऐसा बोला गया। उतनी भीड़ में टिहरी का घंटाघर उसमें बना था, बहुत सी चीज़ें विक्टोरिया ने देखनी थी, तो कहाँ वो लेटर पढ़ पाई होगी विक्टोरिया। तो ये प्रस्ताव यहीं पे धूमिल हो गया, लेकिन पहली बार प्रयास अठारह सौ सत्तानवे में ही हुआ था। इसके बाद देखिए उन्नीस सौ अड़तीस का आपको पता है दोस्तों, उन्नीस सौ अड़तीस में आपको पता है एक वृहद सम्मेलन हुआ था कांग्रेस का, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का, श्रीनगर में वृहद सम्मेलन हुआ था, जिसमें जवाहरलाल नेहरू भी आए थे। तो जवाहरलाल नेहरू को भी यहाँ के स्थानीय नेताओं ने लेटर दिया, बोला भैया हमने स्वतंत्रता आंदोलन हो, उन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो, या इसके अलावा जितने भी महत्वपूर्ण आंदोलन हैं उनमें निश्चित भूमिका निभाई है, तो हम लोगों के लिए आप क्या कीजिए, एक पृथक राज्य बना दीजिए भैया, ऐसा बोला गया उन्नीस सौ अड़तीस में जवाहरलाल नेहरू को भी। अब लेकिन ऑफिशियल तौर पे उन्नीस सौ अड़तीस का वर्ष ही माना जाता है पहली बार सही वर्ष की पहली बार पृथक राज्य की मांग कब की गई, तो श्रीनगर अधिवेशन गढ़वाल में उन्नीस सौ अड़तीस में जवाहरलाल नेहरू से यहाँ के व्यक्तियों ने की, ठीक है। लेकिन इसका कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है दोस्तों, ठीक है। उन्नीस सौ अड़तीस में ही पृथक राज्य की मांग के लिए श्रीदेव सुमन दिल्ली में गढ़देश सेवा संघ भी बनाते हैं दोस्तों, बाद में इसका नाम हिमालय सेवा संघ हो जाता है, ये महत्वपूर्ण है। उन्नीस सौ छियालीस का जो हल्द्वानी अधिवेशन था दोस्तों, उन्नीस सौ छियालीस में हल्द्वानी में एक अधिवेशन होता है, तो इस अधिवेशन की अध्यक्षता बद्रीदत्त पांडे कर रहे होते हैं कांग्रेस की।
और इसमें बद्रीदत्त पांडे जी हमारे बोलते हैं कि पर्वतीय भूभाग को विशेष वर्ग में रख दो और एक विशेष इसको राइट्स दे दो, मतलब एक राज्य में बना ही दो, एक हिसाब से अलग राज्य बना दो, अलग क्षेत्रीय इकाई बना दो हमको, ऐसा बोलते हैं। लेकिन संयुक्त प्रांत के तत्कालीन जो हमारे मुख्यमंत्री थे गोविंद वल्लभ पंत, उन्होंने इन मांगों को ठुकरा दिया। बोला भैया पांडे गलत बोल रहा है, अगर हम अभी अलग राज्य बना देंगे हमारे पास तो कुछ संसाधन है ही नहीं, लोग तो भूखे मर जाएंगे, रोजगार कहाँ से आएगा, अपने राज्य की इकोनॉमी कैसे ग्रोथ करेगी, कैसे बिल्ड करेंगे। तो ये कुछ ऐसी बातें होती हैं यहाँ पे जिससे दोनों में मतभेद हो जाते हैं। हालांकि गोविंद वल्लभ पंत कभी इस पक्ष में थे ही नहीं कि अलग पर्वतीय राज्य बनाया जाए। उनका दृष्टिकोण भी अपने हिसाब से सही था कि अगर हम बनाते हैं तो हम कैसे हमारी इकोनॉमी ग्रोथ करेगी, कैसे हम रोजगार के अवसर पैदा करेंगे, कैसे चीज़ें चलेंगी, क्योंकि उत्तर प्रदेश बहुत बड़ी इकोनॉमी थी उस समय, ठीक है। तो ये चीज़ चलती रहेगी, यही सबसे बड़ा मेन रीज़न रहता है एक अलग पर्वतीय राज्य बनने में। अंत तक 9 नवंबर 2000 तक यही कंडीशन रहती है, यही तर्क देते हैं सभी विद्वान, ठीक है। तो यहाँ पर 1946 में भी क्या हुआ, पृथक राज्य का सपना हमारा चले गया। इसके बाद देखिए 1950 में हिमाचल और उत्तरांचल को मिलाकर एक वृहद हिमालयी राज्य बनाने के उद्देश्य से पर्वतीय विकास जन समिति नामक संगठन स्थापित किया गया। ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, इसको आपने याद रखना है, ठीक है। इसको आपने याद रखना है क्या, 1950 में पर्वतीय विकास जन समिति कब बनाई गई थी, तो 1950 में बनाई गई थी। इसको आप अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है। तो इसका उद्देश्य था कि कांगड़ा हिमाचल से लेकर पिथौरागढ़ जनपद तक एक विशाल हिमालयी राज्य बनाया जाए, लेकिन ये भी इनका जो प्रपोजल था ये नहीं हो पाता सही। बोला जाता है कि इसमें भी कुछ ना कुछ यहाँ पे कुछ असंगति आ गई थी जिस वजह से नहीं हो पाए। और इसके बाद उन्नीस सौ इक्यावन में देवप्रयाग में एक सम्मेलन होता है दोस्तों, हरि गोविंद पंत द्वारा। तो यहाँ पर उत्तराखंड सम्मेलन आयोजित होता है। तो यहाँ पर पहाड़ के विकास के बारे में भी चर्चा की जाती है, ठीक है। इसके बाद देखिए संविधान लागू हो जाता है देश में, 1950 का वर्ष है, गणतंत्र बन जाते हैं हम, संविधान लागू हो गया देश में। तो उन्नीस सौ बावन में सबसे पहले क्या करते हैं, जो हमारे कामरेड पीसी जोशी हैं, ठीक है, कामरेड पीसी जोशी या पूरन चंद्र जोशी, तो ये उत्तराखंड के मांग मांग के लिए क्या करते हैं, राज्य पुनर्गठन आयोग को एक ज्ञापन देते हैं, ठीक है। और इसके द्वारा दोस्तों ज्ञापन के द्वारा बोला जाता है कि उत्तराखंड राज्य को अलग इकाई के रूप में बनाया जाए, लेकिन इस पर भी कोई यहाँ पे ज़्यादा काम नहीं होता। 1955 में फजल अली आयोग ने उत्तर प्रदेश के पुनर्गठन की बात की तो इस क्षेत्र को अलग बनाने के दृष्टिकोण से की थी, लेकिन उत्तर प्रदेश के तत्कालीन नेताओं ने इसको स्वीकार नहीं किया। तो राज्य गठन के जो फजल फजल अली आयोग बनाया गया था ना, फजल अली आयोग ने भी दोस्तों बोला कि एक पर्वतीय राज्य अलग होना चाहिए, लेकिन फिर भी नहीं बनाया। क्यों? नेताओं को अपना, नेताओं की जो थी गोटी लाल थी उसमें, गोटी लाल होना मतलब मुनाफे में थे वो लोग वहाँ पे, यहाँ पे आगे स्ट्रगल थोड़ी झेलना था, तो इसके डर से नहीं आए नेता लोग उस समय, ठीक है।
अगला देखिए उन्नीस सौ सत्तावन में टिहरी रियासत के जो राजा थे ना, अपदस्थ हो गए थे, क्योंकि एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को तो टिहरी क्या होता है, भारत संघ का हिस्सा बन गया, राजा का पद खत्म हो गया। लेकिन उसके बावजूद भी मानवेंद्र शाह ने भी बोला कि अलग राज्य होना चाहिए एक पर्वतीय, ठीक है। तो कब बोला? उन्नीस सौ सत्तावन, वर्ष याद रखिएगा। उन्नीस सौ उनहत्तर में देखिए बहुत महत्वपूर्ण वर्ष है उन्नीस सौ उनहत्तर का। तो उन्नीस सौ उनहत्तर में दोस्तों क्या होता है, बहुत महत्वपूर्ण है, दया कृष्ण पांडे की अध्यक्षता में दोस्तों रामनगर में क्या होते हैं, पर्वतीय राज्य परिषद की भी स्थापना होती है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। पर्वतीय विकास परिषद 1969, माफ कीजिएगा, पर्वतीय विकास परिषद की स्थापना है उन्नीस सौ उनहत्तर, थोड़ा दो वर्ष पहले जाते हैं, ठीक है। इससे पूर्व दोस्तों उन्नीस सौ सड़सठ में जाते हैं, ठीक है। 1967 में क्या होता है दोस्तों, डेट भी आप नोट कर सकते हैं, 24-25 जून उन्नीस सौ सड़सठ को क्या होता है, रामनगर में दोस्तों हमारा क्या होता है, रामनगर में पर्वतीय राज्य परिषद की स्थापना होती है, ठीक है। ये अलग पॉइंट है, पर्वतीय राज्य परिषद अलग है, ध्यान रखेंगे। तो पर्वतीय राज्य परिषद की स्थापना होती है और ये संगठन बनाया जाता है यहाँ पे अलग राज्य के प्रस्ताव के लिए ही दोस्तों, और इसकी अध्यक्षता करते हैं दयाकृष्ण पांडे जी, ठीक है। इसमें उपाध्यक्ष गोविंद सिंह मेहरा को चुना जाता है और महासचिव नारायण दत्त सुंदरयाल जी बनते हैं इसमें, ठीक है। और इसके बाद अगले ही उन्नीस सौ सड़सठ में जैसे ही पर्वतीय राज्य परिषद की स्थापना होती है, इसके दो साल बाद दोस्तों उन्नीस सौ उनहत्तर में क्या होता है, उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा क्या होता है, पर्वतीय क्षेत्र के विकास को ध्यान में रखते हुए पर्वतीय विकास परिषद का गठन कर देती है उत्तर प्रदेश सरकार। बोलते हैं कि ठीक है, हम अलग राज्य तो नहीं बनाएंगे, लेकिन तुम पर्वतीय लोगों के लिए हम यहाँ पर एक अलग प्रभाग या अलग परिषद बना रहे हैं जो आपके सभी चीज़ों को देखेगी, प्रॉब्लम्स को देखेगी, तो आप बिल्कुल भी परेशान ना होइए, ठीक है। तो ऐसा बोला जाता है उसमें। और इसके अलावा देखिए दोस्तों हमारा महत्वपूर्ण है कुमाऊं मंडल विकास निगम, ठीक है, कुमाऊं मंडल विकास निगम और गढ़वाल मंडल विकास निगम, दोनों की दो डेट नोट कर लीजिएगा। ये हमारे बनते हैं उन्नीस सौ छिहत्तर में। कुमाऊं मंडल विकास निगम और गढ़वाल मंडल विकास निगम कब बनते हैं? 1976 में, ठीक है, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण। और इसके अलावा देखिए उन्नीस सौ इकहत्तर में एक और महत्वपूर्ण निगम बनता है, ये भी आप नोट करेंगे। उन्नीस सौ इकहत्तर में पर्वतीय विकास निगम की भी स्थापना होती है। पर्वतीय विकास निगम कब बना था? तीनों अलग अलग हैं, ध्यान रखेंगे। पर्वतीय विकास परिषद कब बना? उन्नीस सौ सड़सठ बना पर्वतीय विकास परिषद। और इसके अलावा जो अभी हमने डिस्कस किया, इसके अलावा 1969 में क्या बना? पर्वतीय विकास परिषद। और पर्वतीय राज्य परिषद हमारा 1967, पर्वतीय विकास परिषद 1969, और जो हमने बोला अभी पर्वतीय विकास निगम उन्नीस सौ इकहत्तर। तीनों अलग अलग हैं, ध्यान रखिए। कुमाऊं मंडल विकास निगम, गढ़वाल मंडल विकास निगम उन्नीस सौ ठीक है। और इसके साथ साथ गढ़वाल मंडल की स्थापना 1969 और कुमाऊं मंडल की स्थापना हम पढ़ चुके हैं अठारह सौ चौवन। तो ये पूरे पॉइंट हो गए क्लियर, ठीक है। अभी भी इसमें डाउट होता है तो फिर से एक बार मैं डिस्कस करता हूँ। देखिए सबसे पहले हमारा बनता है पर्वतीय राज्य परिषद, पर्वतीय राज्य परिषद, ठीक है, ये बनती है उन्नीस सौ सड़सठ में दया कृष्ण पांडे की अध्यक्षता में रामनगर में। फिर हमारा बनता है पर्वतीय विकास निगम, पर्वतीय विकास निगम बनता है दोस्तों, पर्वतीय विकास परिषद दूसरा, ये बनता है 1969 में। और इसके बाद पर्वतीय विकास निगम, ठीक है, ये बनता है 1971 में। तीनों अलग हैं, ठीक है, पर्वतीय राज्य परिषद, पर्वतीय विकास परिषद, पर्वतीय विकास निगम, तीनों को याद रखिएगा, अलग अलग हैं, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। इसके बाद देखिए दोस्तों एक और महत्वपूर्ण पॉइंट बताया कि पहली बार उत्तराखंड शब्द का प्रयोग कब हुआ था। तो पहली बार उत्तराखंड शब्द का उत्तराखंड मंडल का जो हमारा शब्द प्रयोग हुआ था 1960 के आसपास हुआ था। ये महत्वपूर्ण पॉइंट है, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। और 1 जनवरी उन्नीस सौ उनहत्तर को गढ़वाल को कुमाऊं कमिश्नरी से अलग करके गढ़वाल मंडल का गठन होता है, ये भी पॉइंट आपने याद रखना है। और उन्नीस सौ बहत्तर में उत्तराखंड के युवक ने, उत्तराखंड के युवकों ने स्कूटर रैली भी निकाली थी, ठीक है, स्कूटर रैली उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी, ध्यान रखेंगे। और नैनीताल में उत्तरांचल परिषद का गठन होता है इसी वर्ष। बहुत से हमारे संगठन आएंगे दोस्तों अभी, ठीक है, तो आप आगे बढ़ते चलिए। 1979 में क्या होता है, जनता पार्टी सरकार के सांसद थे त्रेपन सिंह नेगी, इन्होंने उत्तरांचल राज्य परिषद की स्थापना की और 23 जुलाई को बोट क्लब पर रैली आयोजन हुआ, ठीक है। तो मोरारजी देसाई उस समय के प्रधानमंत्री थे और उनको बोला गया कि हमको अलग राज्य चाहिए, इसके लिए एक ज्ञापन प्रदान किया गया। 1979 में क्या हुआ दोस्तों, हमारा मसूरी में आयोजित हुई थी पर्वतीय जन विकास सम्मेलन। यहाँ पर यूकेडी का गठन हो जाता है। अब हमारा एक क्षेत्रीय दल आ जाएगा, उत्तराखंड क्रांति दल। तो उत्तराखंड क्रांति दल कब होती है स्थापना? उन्नीस सौ उन्यासी में इसकी स्थापना होती है, 1979। और यूकेडी के जो हमारे पहले अध्यक्ष बनते हैं वो डॉक्टर डी डी पंत बनते हैं, डी डी पंत यानी कि देवीदत्त पंत, ठीक है। तो इस यूकेडी को बनाने का जो लक्ष्य था उसमें या उद्देश्य था वो था आठ पर्वतीय जिलों को मिलाकर अलग राज्य की स्थापना करना, तो ये इसमें बोला गया। इसके बाद देखिए उन्नीस सौ चौरासी में ऑल इंडिया स्टूडेंट फेडरेशन ने राज्य मांग को लेकर गढ़वाल में नौ सौ किमी की साइकिल यात्रा की थी। इसके बाद देखिए उन्नीस सौ सतासी का टाइम आता है, उत्तराखंड क्रांति दल का विभाजन हो जाता है और दल की जो बागडोर है वो युवा नेता काशी सिंह ऐरी के हाथ में आ जाती है। और इस दल के द्वारा 9 मार्च को ही उन्नीस सौ सतासी में क्या होता है, पौड़ी में एक रैली होती है जिसमें दस हज़ार से ज़्यादा लोग आते हैं दोस्तों, ठीक है। और ज्ञापन के द्वारा पहली बार हरिद्वार को उत्तराखंड में शामिल करने की मांग भी की जाती है उन्नीस सौ सतासी में। तभी तो बाद में फिर हरिद्वार उन्नीस सौ अट्ठासी के आसपास आ जाएगा ना फिर यहाँ, तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। और उन्नीस सौ सतासी में ही एक घटना घटती है दोस्तों, जब यूकेडी के उपाध्यक्ष त्रिवेंद्र पंवार ने राज्य की मांग को लेकर संसद में एक पत्र बम फेंका, इसके लिए उन्हें भारी यातनाएं मिली, ठीक है। तो संसद में एक पत्र बम फेंका, यानी कि पत्र कोई बम आरडीएक्स वगैरह नहीं फेंका, उन्होंने चिट्ठी का मतलब का, कागजों का ही एक पोथा फेंका होगा वहाँ पे, ठीक है, जिसमें ये पूरा ज्ञापन वगैरह लिखे गए थे। हालांकि अभिमानना है संसद वगैरह की, तो इसके लिए उनको सज़ा मिली होगी, लेकिन पत्र बम का मतलब है कागजों का पूरा गट्ठा फेंक दिया उन्होंने, ठीक है।
और उन्नीस सौ सत्तासी में ही लाल कृष्ण आडवाणी की अध्यक्षता में अल्मोड़ा के पार्टी सम्मेलन में उत्तर प्रदेश के पर्वतीय क्षेत्रों को अलग राज्य का दर्जा देने की मांग को स्वीकार किया गया, लेकिन प्रस्तावित राज्य का नाम उत्तराखंड के बजाय उत्तरांचल स्वीकार किया गया, ठीक है। तो उत्तराखंड नाम हमारा पहले से चला रहा है, मैंने बोला ना 1960 में पहली बार ऑफिशियल डॉक्यूमेंट में उत्तराखंड शब्द प्रयोग किया जाता है, ऑफिशियल डॉक्यूमेंट में यूपी के। लेकिन जो भाजपा थी, भाजपा बोलती कि जो उत्तराखंड शब्द है वो अलगाव का भाव पैदा कर रहा है, यानी कि खंड हो रहा है, छिन्न बिच्छिन्न, यानी कि उत्तराखंड शब्द अलगाव पैदा करता है, इसलिए उत्तराखंड नहीं भैया, तुम बोलोगे उत्तरांचल, उत्तर के आंचल में बसा हुआ राज्य, ठीक है, ना कि उत्तराखंड। तो इसीलिए भाजपा बोलते हैं उन्नीस सौ सतासी में कि ये उत्तरांचल होगा। इसीलिए जब हमारा राज्य बनता है 9 नवंबर 2000 को, तो उसमें केंद्र में एनडीए की सरकार थी, अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री थे और हमारे राज्य का नाम उत्तरांचल ही होता है। लेकिन हमारे राज्य के जो इतने क्रांतिकारी थे, राज्य आंदोलनकारी जो हमारे थे, इन सभी के बलिदान को देखते हुए दोस्तों इनका प्रयास था कि हमारे राज्य का नाम उत्तराखंड ही हो। इसको देखते हुए फिर एक जनवरी 2007 से उत्तराखंड होता है राज्य का नाम, ठीक है। तो ये पूरी कहानी है इसके पीछे। तो इसके अलावा देखिए हमारे उत्तराखंड संयुक्त संघर्ष समिति, समिति की स्थापना होती है उन्नीस सौ उनासी में, नवासी में, इनको आप याद रखिएगा। 1989 में क्या होता है, उत्तरांचल संयुक्त संघर्ष समिति। 1990 में जसवंत सिंह बिष्ट उत्तराखंड क्रांति दल के विधायक के रूप में उत्तर प्रदेश विधानसभा में पहुंचते हैं और यहाँ पे अपना प्रस्ताव रखते हैं पृथक राज्य का, ठीक है। यूकेडी के टिकट से पहली बार विधायक बनने वाला व्यक्ति कौन था, जसवंत सिंह बिष्ट, ठीक है। जसवंत सिंह रावत नहीं, वो तो फौजी थे, ठीक है। जसवंत सिंह रावत जो हम पढ़ते हैं बाबा, वो अलग है, ये जसवंत सिंह बिष्ट हैं, यूकेडी के टिकट पे जीतते हैं। जुलाई उन्नीस सौ बयानवे का टाइम आता है दोस्तों और गैरसैंण में हमारा प्रस्तावित राज्य की राजधानी को घोषित कर दिया जाता है यूकेडी के द्वारा और एक ब्लू प्रिंट भी माना जाता है, ठीक है। और उन्नीस सौ बयानवे में ही क्या करते हैं, हमारे जो काशी सिंह ऐरी हैं गैरसैंण में प्रस्तावित राजधानी की नींव डाल देते हैं और गैरसैंण को चंद्रनगर संबोधित करते हैं, चंद्र सिंह गढ़वाली को सम्मान देने हेतु चंद्रनगर इसका नाम रख के राजधानी भी घोषित कर दी जाती है इसका, ठीक है। हालांकि अब तो गैरसैंण हमारी राजधानी बन चुकी है, जून 2020 में ऑफिशियली तौर पे गैरसैंण को उत्तराखंड की दूसरी या ग्रीष्मकालीन राजधानी घोषित कर दिया गया है। इसके बाद देखिए जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे का टाइम आता है, मुख्यमंत्री यूपी में भाई समाजवादी पार्टी की सरकार चल रही है, मुलायम सिंह यादव बैठे हैं गद्दी पर और नगर विकास मंत्री रमाशंकर कौशिक से मिलते हैं और बोलते हैं भैया देखो भी राज्य बनता है क्या ये पर्वतीय राज्य, तो उत्तराखंड राज्य की संरचना और राजधानी पर विचार करने के लिए एक समिति गठन करते हैं, ठीक है। तो कौशिक समिति के नाम से इसको जाना जाता है और कौशिक समिति उन्नीस सौ चौरानवे में अपनी रिपोर्ट को प्रस्तुत करती है और बोलती है कि हाँ भाई पर्वतीय जिलों को मिलाकर पृथक उत्तराखंड राज्य बनाओ और राजधानी उसकी गैरसैंण बना दो। बढ़िया प्रस्ताव, नो डाउट, कोई दिक्कत नहीं। तो मुलायम सिंह यादव ने कौशिक समिति की सिफारिशों को 21 जून उन्नीस सौ चौरानवे को स्वीकार कर लिया, ये महत्वपूर्ण तिथि है। और अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे में आठ पहाड़ी जिलों को मिलाकर पृथक उत्तराखंड राज्य से गठन का संबंधित जो प्रस्ताव था वो केंद्र सरकार के पास भेज दिया गया, यानी कि यूपी सरकार ने भैया पास कर लिया था 94 में। मुलायम सिंह यादव जी को हम खाली बोलते हैं लेकिन वो उन्होंने पास किया था देखिए यहाँ पे, लेकिन केंद्र सरकार ने यहाँ पे दोस्तों क्या हुआ, इसको डिनाई कर दिया, केंद्र सरकार ने डिले कर दिया इसको, ठीक है।
और उन्नीस सौ चौरानवे में ही क्या होता है, विनोद बड़थ्वाल की अध्यक्षता में एक समिति का गठन होता है दोस्तों। तो यहाँ पर ये बोला जाता है कि समिति को इसलिए बनाया जाता है कि क्या हम पृथक राज्य बना रहे हैं तो क्या ये राज्य डेवलप करेगा, क्या ये राज्य स्टेबल हो पाएगा। तो बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं उसमें लोगों के मन में, उन सभी पर चर्चा करने के लिए ये बुद्धिजीवियों की एक मीटिंग मीटिंग होती है नाइनटीन नाइन्टी फोर में, विनोद बड़थ्वाल, ठीक है। तो ये चीज़ें होती हैं, लेकिन यहाँ पे कोई ऐसा खास इसका रिस्पॉन्स देखने को नहीं मिलता है। और इसके बाद फिर राज्य में कुछ अप्रत्याशित घटनाएँ हो जाएंगी, जिसके कारण फिर हमारे तत्कालीन प्रधानमंत्री को लाल किले के प्राचीर से बोलना ही पड़ेगा कि हम पृथक राज्य उत्तराखंड बनाएंगे। इसमें सबसे पहले नई आरक्षण नीति के संबंध में हमारा आंदोलन होता है दोस्तों। इसके अलावा एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को उधम सिंह नगर के खटीमा में पुलिस द्वारा क्या होता है, छात्रों और पूर्व सैनिकों पर गोली चला दी जाती है और बहुत से लोग इसमें शहीद हो जाते हैं। और दो सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को ही मसूरी में दोस्तों गोली चला दी जाती है, यहाँ पे भी बहुत से लोग शहीद हो जाते हैं। इसी बीच में मसूरी को आने वाले कुछ लोग होते हैं अगले दिन, तो बाटा घाटा कांड हो जाता है। तो बाटा घाटा कांड जो हुआ था ना, ये इसी टाइम पे हुआ था। मसूरी आ रहे थे कुछ क्रांतिकारी आंदोलनकारी, तो उनको रोक दिया गया पुलिस के द्वारा रास्ते में, ठीक है। तो वो था बाटा घाटा कांड। और इसके अलावा दोस्तों हमारा देखिए फिर छात्र युवा संघर्ष समिति का गठन होता है उन्नीस सौ चौरानवे में ही, ये आपने याद रखना है। और ये छात्र युवा संघर्ष समिति बोलते हैं कि दिल्ली जाएंगे और प्रदर्शन करेंगे हम। इसके बाद उत्तराखंड इतिहास या राज्य आंदोलन गठन, जो राज्य आंदोलन का इतिहास है उत्तराखंड का, उसका सबसे काला दिन आएगा दोस्तों। दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को दिल्ली में होने वाली जो रैली थी उसमें जा रहे थे हमारे आंदोलनकारी, और रामपुर तिराहा मुजफ्फरनगर में क्या हुआ, उत्तर प्रदेश पुलिस ने बहुत ज़्यादा अत्याचार किए दोस्तों, ठीक है। ना केवल यहाँ पर लोगों के साथ बहुत भयंकर हिंसा की गई, बल्कि इसमें दोस्तों काफ़ी महिलाओं के साथ बहुत सी निंदनीय घटना की गई, जिसकी बहुत ज़्यादा किरकिरी हुई और इतिहास का काला दिन बन गया है उत्तराखंड के राज्य आंदोलन में दोस्तों, ठीक है। और इसके विरोध में दोस्तों अगले दिन तीन अक्टूबर को जैसे पता चलता है जनता को कि ऐसा ऐसा हुआ है, वहाँ पे हिंसा हो गई है और साथ ही हमारे महिलाओं के साथ ऐसा हुआ है, महिलाओं के साथ रेप आदि की घटनाएं भी यहाँ पे की गई थी इसमें, इससे बहुत ज़्यादा आक्रोशित हो गए उसमें। अगर हम भी उसमें के तौर पे होते तो हम अपने को लेकर चलें तो क्या क्या करते हैं, हम भी तो होते हैं ना, आक्रोशित हो जाते। तो यही चीज़ हुई पूरे उत्तराखंड में, उस दिन हड़ताल हो गई, पूरे उत्तराखंड में आग लग गई एक हिसाब से देखा जाए, और बहुत हिंसक प्रदर्शन हुए, सात लोग फिर शहीद हो गए थे तीन अक्टूबर को, ठीक है। तो इसके अलावा देखिए दोस्तों उन्नीस सौ पचानवे फिर ऐसे ही चलता रहा, फिर यहाँ पे जो हमारी कैजुअलिटी हो जाती है, बहुत सी संघर्ष चलता रहा, और फाइनली फिर हमारा यहीं पे घोषणा होती है इसके एक साल बाद पृथक राज्य की। और संविधान बचाओ यात्रा भी निकलती है उत्तराखंड, जिसे हमारे ध्यान रखेंगे उत्तराखंड आंदोलन संचालन समिति ने संविधान बचाओ यात्रा निकाली थी उन्नीस सौ पचानवे में, ये भी महत्वपूर्ण है। और इसके बाद देखिए दोस्तों हमारे उन्नीस सौ अठानवे में हमारे पारित जो प्रस्ताव है ना, ये लोकसभा राज्यसभा में जाता है, लेकिन क्या होता है ये हमारा लोकसभा में पास ही नहीं हो पाता, क्योंकि सरकार ही गिर जाती है। उन्नीस सौ अठानवे में होता है ना, केंद्र में सरकार ही गिर जाती है उन्नीस सौ अठानवे में, फिर से चुनाव नहीं होते नाइन्टी नाइन में, फिर हमारा एनडीए की सरकार आएगी। तो फिर उसके बाद देखिए दोस्तों, फिर हमारे जैसे भाजपा सत्ता में आती है तो फिर से राज्य गठन का जो प्रस्ताव था इसको यूपी सरकार के द्वारा केंद्र में भेजा जाता है। तो 27 जुलाई 2000 को उत्तर प्रदेश पुनर्गठन विधेयक नाम से लोकसभा में इसको प्रस्तुत किया गया, ठीक है। और 29 जुलाई को जॉर्ज कमेटी के सदस्यों ने पंतनगर का दौरा किया और उधम सिंह नगर को प्रस्तावित राज्य में शामिल करने का निर्णय किया। तो किस कमेटी के अनुशंसा पर उधम सिंह नगर उत्तराखंड में शामिल हुआ था? देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन बन गया। किस कमेटी की अनुशंसा पर? तो जॉर्ज कमेटी की अनुशंसा पर। जॉर्ज कमेटी ने बोला उधम सिंह नगर को भी उत्तराखंड का ही हिस्सा होना चाहिए। तो एक अगस्त 2000 को दोस्तों लोकसभा में उत्तराखंड पृथक राज्य उत्तराखंड का प्रस्ताव पारित हो गया और वहीं 10 अगस्त 2000 को पृथक उत्तराखंड राज्य का प्रस्ताव राज्यसभा में भी पारित हो गया, यानी कि अब फाइनल डेट आने वाली थी। और फाइनली 28 अगस्त को तत्कालीन जो राष्ट्रपति थे के आर नारायण, उन्होंने साइन किए इस पृथक राज्य आंदोलन वाले प्रस्ताव, पृथक राज्य गठन वाले प्रस्ताव पे, और उत्तराखंड राज्य दोस्तों हमारा अस्तित्व में आ जाता है। सरकारी गजट में उत्तराखंड राज्य को कानून संख्या 28 के रूप में इंगित किया गया और 9 नवंबर 2000 को दोस्तों देश का 27वां राज्य बनता है उत्तरांचल, ना कि उत्तराखंड। फिर मैं बता चुका हूँ, भाजपा सरकार थी, भाजपा सरकार को खंड शब्द जो था वो अलगाव का शब्द लगता था, इसलिए उत्तरांचल शब्द से ही उन्होंने राज्य बनाया। तो 9 नवंबर 2000 को 27वां राज्य बनता है देश का उत्तरांचल और ग्यारहवां हिमालयी राज्य बनता है दोस्तों। देहरादून उस समय अस्थायी राजधानी बनती है इसकी और देश राज्य के जो पहले सीएम बनते हैं, अंतरिम विधानसभा चुनी जाती है और पहले सीएम जो बनते हैं नित्यानंद स्वामी बनते हैं। और नित्यानंद स्वामी के साथ साथ हमारे जो पहले गवर्नर बनते हैं वो सुरजीत सिंह बरनाला बनते हैं, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण पॉइंट हो गए दोस्तों। इसके बाद देखिए मैं आपको बता चुका हूँ, दिसंबर 2006 में उत्तरांचल विधेयक 2006 संसद के दोनों सदनों में पारित करने के बाद, क्योंकि कांग्रेस की गवर्नमेंट आ जाती है 2005 के बाद तो केंद्र में भी, और यहाँ भी, भी उत्तराखंड में फाइनली उसमें कांग्रेस की गवर्नमेंट चली थी। एन डी तिवारी का कार्यकाल चला था 2002 से 2007 तक और एकमात्र ऐसे मुख्यमंत्री होंगे उत्तराखंड राज्य के अभी तक जिन्होंने अपना कार्यकाल पूर्ण किया। तो एन डी तिवारी जी के टाइम पे ये प्रपोजल भेजा गया, भैया हमारे राज्य के जो आंदोलनकारी थे इन्होंने उत्तराखंड नाम के लिए ही संघर्ष किया, अपना बलिदान दिया और राज्य का नाम बना दिया उत्तरांचल, ये हमारे लोगों के साथ अन्याय है। तो इस प्रस्ताव को लोकसभा में भेजा गया, राज्यसभा में भेजा गया। तत्कालीन सरकार केंद्र में कांग्रेस की थी तो पास हो गया विधेयक। और फाइनली इसके बाद दोस्तों एक जनवरी 2007 से उत्तरांचल बन गया उत्तराखंड, ठीक है। तो ये पूरी कहानी है। तो पृथक राज्य आंदोलन के जो महत्वपूर्ण पॉइंट थे वो डिस्कस कर लिए, कुछ महत्वपूर्ण और अन्य पॉइंट समझाने की पूरी कोशिश की। ये टॉपिक बहुत बड़ा टॉपिक है दोस्तों, इतने आसानी से नहीं होता। पृथक राज्य आंदोलन का जो टॉपिक है ना बहुत बड़ा है, इसीलिए मैं बोलता हूँ देखिए अगर आप, मैं फिर आप बोलेंगे कि प्रमोशन पे प्रमोशन मान लीजिए कुछ भी मान लो आप, लेकिन मैं हमेशा बोलता हूँ अगर जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं वो लोग ज़रूर हमारा जो एप्लीकेशन पे उत्तराखंड इतिहास और उत्तराखंड जीके का कोर्स है उसको ज़रूर लीजिएगा, वहाँ पे पूरा डिटेल में बताया गया है, बड़ा मज़ा आएगा आपको, ठीक है। आप देखिए राज्य आंदोलन के दौरान गठित कुछ संगठन है, उनके बारे में डिस्कस करते हैं। तो कुमाऊं परिषद, कुमाऊं परिषद की स्थापना होती है 1916 में दोस्तों। कुमाऊं परिषद के छः अधिवेशन होते हैं, 1917 में पहला होता है, 1918 में दूसरा होता है, 1919 में तीसरा होता है, 1920 में चौथा होता है, 1923 में पाँचवा होता है और 1926 में अंतिम होता है, ठीक है। और कहाँ कहाँ पे होते हैं, किसने अध्यक्षता की, क्या क्या इसमें डिसीजन ली गई, इस पे पूरा वीडियो, एक सेपरेट वीडियो है कुमाऊं परिषद का, सर्च करेंगे कुमाऊं परिषद बाई Devbhoomi Career Point तो आपको दिखा देगा, ठीक है। तो वहाँ पे आपको ट्रिक भी बताया कैसे याद रखना है, क्या क्या इन अधिवेशनों में काम हुए थे, क्या क्या प्रस्ताव लाए गए थे, कौन कौन सी पॉलिसीज़ लाई गई थी आगे के लिए, तो ये सब चीज़ें पढ़ेंगे। गढ़देश सेवा संघ की बात करते हैं तो 1938 में दिल्ली में इस संघ का गठन किया गया था श्रीदेव सुमन के द्वारा, बाद में इसका नाम हो गया हिमालय संघ। गढ़वाल जागृत संस्था दोस्तों उन्नीस सौ उनतालीस और पौड़ी में संस्था का गठन किया गया, प्रताप सिंह नेगी और उमानंद बड़थ्वाल इस संस्था के प्रमुख थे। पर्वतीय विकास जन समिति बता चुका हूँ 1950 में नई दिल्ली में इसका गठन किया गया था। इसका मकसद क्या था पर्वतीय जन विकास समिति का, कि हमारा कांगड़ा से लेकर पिथौरागढ़ जनपद तक पूरा लंबा एक हिमालयी राज्य बनाया जाए, ठीक है। इसके बाद देखिए पर्वतीय राज्य परिषद, तो पर्वतीय राज्य परिषद बना 25 जून उन्नीस सौ सड़सठ रामनगर में, रामनगर में जनसभा के द्वारा एक पृथक प्रशासनिक इकाई के गठन के प्रस्ताव का पारित होता है इसमें प्रस्ताव। इसके जो अध्यक्ष बने तत्कालीन वो थे दया कृष्ण पांडे जी, ठीक है। इसके बाद हमने क्या बात की थी, इसके बाद हमारा पर्वतीय विकास परिषद आता है। पर्वतीय राज्य परिषद तो आ गया, फिर हमारा आता है पर्वतीय विकास परिषद, ठीक है। इसकी स्थापना होती है उन्नीस सौ उनहत्तर में, ठीक है। पर्वतीय विकास परिषद उन्नीस सौ उनहत्तर में, ये उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा किया जाता है। देखिए एक और महत्वपूर्ण पॉइंट ये भी है दोस्तों, उन्नीस सौ अड़सठ में ना, उन्नीस सौ अड़सठ में उत्तर प्रदेश सरकार ने अलग राज्य तो नहीं बनाया, लेकिन उन्नीस सौ अड़सठ में उत्तर प्रदेश सरकार ने पर्वतीय विकास मंत्रालय भी स्थापित किया। ये महत्वपूर्ण पॉइंट है। पर्वतीय विकास मंत्रालय की स्थापना होती है उन्नीस सौ अड़सठ में। पर्वतीय विकास परिषद की स्थापना होती है दोस्तों हमारा, पर्वतीय विकास परिषद की स्थापना होती है दोस्तों उन्नीस सौ उनहत्तर में। और इसके बाद पर्वतीय विकास निगम की स्थापना होती है उन्नीस सौ इकहत्तर में। हो गया ना, सब चीज़ क्लियर हो गया ना। जो हमारा सबसे पहले जो पर्वतीय राज्य परिषद बना ना रामनगर में, ये अपने ही लोगों के द्वारा बनाया गया एक संगठन था। पर्वतीय राज्य परिषद उत्तराखंड के लोगों के द्वारा ही बनाया गया एक संगठन था, जो कि उन्नीस सौ सड़सठ में बना। उन्नीस सौ अड़सठ में तत्कालीन उत्तर प्रदेश सरकार ने पर्वतीय विकास मंत्रालय की स्थापना की। उन्नीस सौ उनहत्तर में दोस्तों पर्वतीय विकास परिषद की स्थापना हुई, ठीक है। उन्नीस सौ उनहत्तर में पर्वतीय विकास परिषद की स्थापना हुई, जबकि पर्वतीय विकास निगम की स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर में हुई। ये बहुत कंफ्यूजिंग पॉइंट है, अच्छे से याद रखना है, ठीक है। और उन्नीस सौ छिहत्तर में दो मंडल बनेंगे, दो हमारे और संगठन बनेंगे विकास कार्यों के लिए।
दो संगठन, एक होगा कुमाऊं मंडल विकास निगम, दूसरा होगा तुम्हारा गढ़वाल मंडल विकास निगम। इनका काम था कि तत्कालीन जो उसमें भौतिक सुविधाएं थी उनको बढ़ाना, रोजगार के अवसर पैदा करना, लोन वगैरह करवाना रोजगार के लिए, वो आज भी चल ही रहा है। आप देखते हैं कुमाऊं मंडल विकास निगम के अंतर्गत बहुत सी लोन स्कीम्स आती हैं। इसके अलावा बहुत सी स्टेट गवर्नमेंट की जैसे टूरिस्ट पॉलिसी है, जो भी चीज़ें हैं, सभी चीज़ें इनके अंतर्गत तो किया जाता है ना, तो ये चीज़ें हैं, तो इनको आपने याद रखना है। कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा देखिए 1970 में बनता है पीसी जोशी के द्वारा। पहले मैं आपको बता चुका हूँ ना, पीसी जोशी हमारे क्या करते हैं 1900, जब हमारे पर्वतीय जन विकास समिति वाली हमने बात की दोस्तों, तो पर्वतीय जन विकास समिति बनने के बाद उन्नीस सौ बावन में हमारा प्रस्ताव पेश करते हैं पीसी जोशी, है ना, कामरेड जो पी कामरेड बोला जाता है इनको, ठीक है। कामरेड पीसी जोशी ने राज्य पुनर्गठन आयोग को ज्ञापन दिया कि अलग पर्वतीय राज्य बनाया जाए। और इसके बाद दोस्तों 1970 में ही हमारे पीसी जोशी नए राज्य के उद्देश्य को लेकर कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा बनाते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए उत्तरांचल परिषद की स्थापना होती है सात जून उन्नीस सौ बहत्तर को, नैनीताल में इसका गठन किया जाता है। उत्तराखंड क्रांति दल पढ़ चुके हैं हम दोस्तों उन्नीस सौ उनहत्तर में मसूरी सम्मेलन में इसकी स्थापना होती है। इसके पहले अध्यक्ष थे डी डी पंत। उत्तरांचल उत्थान परिषद ये हमारा उन्नीस सौ अट्ठासी को बनता है सोबन सिंह जीना की अध्यक्षता में। उत्तराखंड मुक्ति मोर्चा बनता है दोस्तों, वामपंथी धारा से जुड़े लोगों ने इस मोर्चा का गठन किया। देखिए वामपंथी मतलब होता है दोस्तों हमारा, आ, वामपंथी का मतलब मैं सिंपली आपको बोलूँ अपोजिशन, ठीक है, जिनकी विचारधारा अलग है, अलग विचारधारा वाले, तो या हम बोल सकते हैं कि उल्टी विचारधारा वाले जो लोग हैं, जैसे हमारा वाम मोर्चा जैसे केरल में है ना, हमारा लेफ्ट बोलते हैं जिसको, लेफ्ट बोला जाता है इसको अगर मैं बोलूँ तो, इससे संबंधित हमारा एक मोर्चा बना है देखिए उत्तराखंड मुक्ति मोर्चा। इसके अलावा देखिए संयुक्त उत्तराखंड राज्य मोर्चा भी बना, तो संयुक्त उत्तराखंड राज्य मोर्चा दोस्तों उन्नीस सौ चौरानवे में और बहादुर राम टमटा द्वारा इसको बनाया गया दोस्तों। इसके अलावा देखिए उत्तराखंड पीपुल्स फ्रंट यूपीएफ, तो इसका गठन हुआ था उन्नीस सौ चौरानवे को। तो ये कुछ हमारे राज्य आंदोलन के दौरान गठित संगठन थे, ठीक है। अच्छे से क्लियर हो गया होगा आपका जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं ज़्यादा, इतने ही क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों, ठीक है। ये उत्तरांचल उत्थान परिषद भी महत्वपूर्ण है, सोबन सिंह जीना वाला, ठीक है, इसको भी याद रखना है आपने, ठीक है। और एक और बुक भी आई इस बीच में, इसको आप नोट कर लो, एक बुक आई इस बीच में, उत्तरांचल प्रदेश क्यों, उत्तरांचल प्रदेश क्यों, तो उत्तरांचल प्रदेश क्यों बनाया जाए, ऐसी बुक आई एक बीच में। और इसको लिखने वाले राइटर कौन थे पता है आपको? ये उत्तराखंड के द्वितीय मुख्यमंत्री जो बने अंतरिम, भगत सिंह कोश्यारी जी, तो इनकी रचना थी ये, ठीक है, उत्तरांचल प्रदेश क्यों, तो याद रखना आपने, ये महत्वपूर्ण है, ये भी महत्वपूर्ण एक पॉइंट है, याद रखिएगा इसको। चलिए अब देखते हैं दोस्तों, ये पूरा राज्य आंदोलन आप समझ गए होंगे। और इसके बाद देखिए स्थायी राजधानी गैरसैंण बनाने के प्रयास हमारे सबसे पहले यूकेडी ने किया। यूकेडी ने उन्नीस सौ बयानबे में दोस्तों चौदहवां जो महाअधिवेशन था हमारे यूकेडी का, तो काशी सिंह ऐरी ने गैरसैंण का नाम वीरचंद्र सिंह गढ़वाल के नाम पर चंद्रनगर रखा और राज्य की राजधानी इसको घोषित कर दिया, शिलान्यास भी कर दिया कि राज्य बनेगा तो हम इसी को राजधानी बनाएंगे, ठीक है।
और इसके बाद देखिए उन्नीस सौ तिरानवे में उत्तर प्रदेश सरकार ने कौशिक समिति जो आई थी ना, तो उसने भी बोला कि गैरसैंण सही राजधानी है बनाने के लिए, और अड़सठ प्रतिशत लोगों ने समर्थन भी किया था इसका। उन्नीस सौ अठानवे में गढ़वाल विश्वविद्यालय ने मीडिया सेंटर द्वारा सर्वे करवाए और इस सर्वे में बोला गया कि हाँ गैरसैंण बिल्कुल बीच में है और इसलिए इसकी को उत्तराखंड की राजधानी बनाया जाना चाहिए, ठीक है। गैरसैंण के पक्ष में दोस्तों 24 सितंबर 2000 को उत्तराखंड महिला मंच की विशाल रैली भी हुई दोस्तों, खबरदार रैली भी इसको कहा जाता है। 2004 में बाबा मोहन उत्तराखंडी ने गैरसैंण सहित तेरह स्थानों में कहीं भी राजधानी की स्थापना और कई मुद्दों को लेकर एक आमरण अनशन किया, जिसके बाद वो शहीद हो जाते हैं दोस्तों। भगत जो हमारे भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं, वर्तमान में महाराष्ट्र के राज्यपाल हैं और उत्तराखंड के दूसरे मुख्यमंत्री बने जो भगत सिंह कोश्यारी, इन्होंने उत्तरांचल प्रदेश क्यों, जो अभी हमने बात की ना उत्तरांचल प्रदेश क्यों, तो इस पुस्तक में बोला भैया गैरसैंण हमारी उपयुक्त राजधानी है, ठीक है। कि देखिए अगर हम उत्तराखंड का मैप देखते हैं ना दोस्तों, तो देहरादून हमारा बिल्कुल देखिए यहाँ पे है, तो इस जिले के लिए बहुत दूर हो जाता है, जैसे पिथौरागढ़ जनपद के लिए बहुत दूर है और चंपावत जनपद से बहुत दूर है देहरादून, ठीक है। और गैरसैंण जो है यहाँ पे चमोली यहाँ पे है गैरसैंण, देखिए बिल्कुल मीड में पड़ता है गैरसैंण, तो सभी जगह के लोगों के लिए क्या होगा, बराबर डिस्टेंस होगा अगर गैरसैंण जाते हैं तो, इसलिए गैरसैंण को उपयुक्त माना है। हालांकि अब तो ये हो चुका है, ठीक है। तो इसमें देखिए हमारा ज़्यादा इसमें पढ़ने की कोई आवश्यकता है नहीं इन चीज़ों को। तो 14 जनवरी 2013 को मुख्यमंत्री जो हमारे विजय बहुगुणा थे, इन्होंने भराड़ीसैंण में प्रस्तावित द्वितीय विधानसभा में गैरसैंण में औपचारिक शिलान्यास किया। 9 नवंबर 2013 को भराड़ीसैंण में भूमि पूजन कर भवन निर्माण शुरू करवाया था, यानी कि जो नींव डाली थी हमारी विधानसभा भवन जो हमारे बने हैं ना गैरसैंण में, तो इसकी नींव डाली थी तत्कालीन सीएम विजय बहुगुणा ने। अब बात करते हैं गैरसैंण की, तो गैरसैंण दोस्तों आप सभी को पता है गैरसैंण हमारी ग्रीष्मकालीन राजधानी बन चुकी है ऑफिशियली। गैरसैंण हमारी अधिसूचना जारी हुई गवर्नमेंट के द्वारा और 8 जून 2000 को, 8 जून 2020 को गैरसैंण को उत्तराखंड राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी घोषित कर दिया गया है, ठीक है। यानी कि गैरसैंण हमारी ग्रीष्मकालीन राजधानी है और शीतकालीन राजधानी देहरादून रहेगी। तो गैरसैंण को राजधानी कब बनाया गया, ये पॉइंट बन सकता है, 2020 का ही करंट अफेयर है, तो इसको आपने अच्छे से याद रखना है, ठीक है। और अन्य क्वेश्चन भी बन सकते हैं गैरसैंण से संबंधित, जैसे गैरसैंण में जब राजधानी बनने के बाद पहला सत्र कब हुआ, या उसके बाद गैरसैंण में जैसे हमारी बिल्डिंग बन गई थी तो पहला सत्र कब हुआ। इसके अलावा और क्वेश्चन यहाँ से निकल के ये आ सकते हैं कि गैरसैंण किस जनपद में स्थित है, ठीक है। और अन्य महत्वपूर्ण पॉइंट इससे संबंधित जो बनेंगे दोस्तों, कब पारित हुआ था गैरसैंण को राजधानी बनाने का जो प्रस्ताव था ये राज्य विधानसभा में कब पारित हुआ, यहाँ से भी क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। तो चलिए इस पर अगर एक टॉपिक बनेगा तो जल्दी इसको लेकर आएंगे। फिलहाल आपको याद रखना है कि गैरसैंण को उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाने की जो आधिकारिक शुरुआत हुई या अधिसूचना जारी हुई वो 8 जून 2020 को हुई, ठीक है। ये महत्वपूर्ण पॉइंट है। तो दोस्तों ये परीक्षावाणी का अध्याय तीन उत्तराखंड का ऐतिहासिक अध्ययन, हालांकि बहुत से टॉपिक बहुत से पॉइंट इसमें रह गए हैं, लेकिन फिर भी परीक्षावाणी का हम रिवीजन कर रहे हैं, यहाँ पे ऐसे कोई डिटेल में हम पढ़ नहीं रहे।
परीक्षावाणी के रिवीजन के हिसाब से भी बहुत लंबा टॉपिक हो गया और बहुत सी महत्वपूर्ण पॉइंट्स आपको जानने को मिले दोस्तों। बाकी चीज़ें आप वहीं से क्लियर कर सकते हैं। जो चीज़ें समझ में ना आए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। आप परीक्षावाणी का नेक्स्ट टॉपिक या नेक्स्ट जो चैप्टर आता है उसको देखेंगे अगले पार्ट में। So thank you for watching guys, अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय उत्तराखंड।